हलो बच्चों कैसे आप लोग बढ़िया तो डाउनोग आज बात करेंगे आप लोग का जैसा कि क्लास 10 कल साइंस का एक्जाम है ठीक है तो सबसे पहले आपको करना क्या है यह जान लो ठीक है उसके बाद मैं यह वीडियो वादी क्लास आपके लिए शुरू करूंगा ठीक है सबसे पहले आपको करना यह है कि आपको अभी जितने देर तक आप इस समय पढ़ाई करोगे करो ठीक है यानि कि रात के टाइम में आप जितने देर पढ़ाई करोगे मैं वीडियो शुट कर रहा है और एक दो घंटे बाद यह हो सगे तो वीडियो पोस्ट होगी तो जितन आपको रेस्ट नहीं मिलेगा तो बढ़िया वर्क नहीं करेगा ठीक है फिर उसका जोगा वेटा आपको एक्जाम के दोरान देखने को मिलेगा जो किसाई नहीं है ठीक है तो आप वहाँ पे इसके लिए रिस्ट नहीं रह सकते तो वेटा सीन क्या है most important सीन ही यही है कि जादा प्रेशर करने की कोशिश नहीं करेंगे आप लो ठीक है नहीं करेंगे प्रेशर करने की कोशिश और अच्छी रस्ट अच्छी स्लिप लेंगे एकदम जबर्दस्त वाली फाइन सूपर फास्लिप और इस लिप के बार ठीक है इस लिप के बाद आपको करना क्या है इसलिए chce बाद सूबा बटा ठीक है उठोगे पिर आप फुबा होगे एक नमबर दो नमबर फ्रेश रेश चपरदस्थ होना है आपको ठीक है नहाना भाना है ओके बाद उससेğि बाद पूजा पार्ट कर लेना आप जिस तरीके से भी आप्पूजा पाइट कर लेना उसकी बाद मन एक्तम हो जाए और सुचो यार कि मैंने पढ़ा तो कुछ है नहीं आखिर पेपर कैसे तो आपको करना क्या है आपको यह मेरी वीडियो खुल और एक्जायम सेंटर तक बहुशते बहुशते आपका मैं फुल रिविजन ठीक है अब सामने इसके बाद मैं आपको फीगर के बारे में भी कुछ बता दूँगा चलेगा तो बिटा मैं फीगर के लिए सेपरेट रखूंगा एक वीडियो और यह फुल रिवीजन लादी वीडियो जिसमें हम इंपोर्डेंट कोस्टिंस को भी करेंगे और कुछ इंपोर्डेंट पॉ तो सबसे पहले बिटा हम देखते हैं यहां पर तो बिटा हम लोग अभी NCRT के बेसिस पर यानि NCRT के चैप्टर को देखते हुए उसी करम को फॉलो करते हुए अभे बिटा आपके लिए यह 10th का वीडियो बना जा रहा है ठीक है अभी देखो बिटा सबसे पहले हम इंप सबसे पहले कोशन है वाय शूड़ा मैंशियम रिबन बी क्लीन बिफोर बहुंत ही नहीं है तो सिंपल है यहां पर जो एंसर लिखा है आप साथ पड़ सकते हूं लेकिन मैं अगर आपको बताऊं तो उसको हम लोग मैंशियम रिबन होती है उस रिबन को हम रब क्यों करते ह है उसको ठीक है अटमोस फेयर में एक रियक्टिम मेटल है और खुंपे अरहे ह सी नहीं करता है तो तो हम उसको रगड़ के रियम नहीं कर जाता है और रियक्टिम गर जाता है और vigorously born करता है ठीक है तो यह था बेटा वाइ शूट आप मैंशेर रिवन बी क्लिन विफोर इट बॉन इन ए ओके next बेटा write the balance equation of the following chemical reaction यानि chemical reaction के जो balance equation आपको note करने है तो hydrogen और chlorine जो मिलके बनता है HCl बनता है hydrogen chloride बनता है अब ऐसे नाम करतेगा आपको balance करना है तो एक बात हमेशे दिमां में रखो बेटा जो hydrogen है और chlorine है वो दोनों के दोनों non-metal है ठीक है दिमां में रखेगा जो की non-metal हमेशा molecular form मिलते है ठीक है CO2 दोनों को जोड़ देते हैं तो बनता है बेटा HCl जिसको बोलते है hydrochloric acid और आप दिख लो बेटा है यहाँ पर 2 HCl mention है तो यहाँ पर 2 है क्योंकि hydrogen 2 है और Cl 2 है और दोनों मिलके जो बना रहे है वो 2 HCl बना रहे है यानि कि जो HCl है कि है उसके दो molecule वहाँ पर बनने वाल है ठीक़ो है acceptable day असे प्रकार बारियम chloride जिसको बोलते है Libacl 2 ठीक है और aluminium sulphate को बोलते है यह आपका बैलियम क्लॉराइड और यह आपका ऐल्मॉनियम सल्फेट और बैल्मॉनियम क्लॉराइड का होता है बैल्मॉनियम क्लॉराइड का होता है बैल्मॉनियम क्लॉराइड का होता है यहां पर देख सकते हो यहां पर मैंचन है यह है ऐल्मॉनियम Aal to isophorthrides तो C ने UMota कि जो ition credentialम होता है ठीक है जो itionпрachtet venom होता है उसका जो balance you know three plus की हो दिमांग मेरा लखे बताम ऐसे यह ऐसी तरह बनता है ए और जो sulfate होती है जो Sopho let Compan の hustle Tap 2 minus की valance होती है और यहां पे C नेacio जो bariac UC bro spent है तो barium की जो balance होती है प्लस 2 कितनी होती है प्लस अब टू यहां से प्लस 2 और chlorine की होती है वन तो आप देखो एक barium के संग 2 chlorine है ठीक है और एक aluminium के संग क्योंकि aluminium का जो होता है होती है तो जैसा कि अगर आपको याद हो बटा तो बच्पन में बच्पन में क्लास 9 में आप जब थे तो chemical bonding के आप करते थे तो क्या करते थे यह हो गया ठीक है और यहां पर हो गया बटा आपका आपका एस सो फोर ठीक है यहां पर होगे बटा आपका एस सो और यह होगे बटा फोर ठीक है अब इसका aluminium का जो बटा वैलंसी होती है वो होती है ठीक है अब करते क्या थे हम इसमें ऐसे अब जो ही ऐसा हम करते थे तब क्या हो था ऐल्मॉनियम के पास तू पहुच जाता था और एसो फोर के बाद थी तो आप देख लो बटा यहां पर होगे aluminium aluminium sulphate है तो AL2 SO4 थ्राइस होगे जब इसमें क्या होगा कि यह barium वाला जब और chlorine और chlorine अलाल हो जाएंगे और और यहां पर आपका chlorine ठीक अब barium का बटा जो वालांसी होती है प्लस टू क्लोरिंग की होती है माइनस वान ठीक तो एक और सीन है यहां पर सिंग क्या है बैरियम अगर कहीं जाएगा कि हमको reaction करना है हमको bond बनाना है और मालो एक chlorine आप पहुचा तो क्या करेगा chlorine से bond बना लेगा नहीं बनाता है क्या करेगा उसको चाहिए कम से कम 2 chlorine तो कहेगा जा विटे सबसे पहले जा एक और अपने chlorine वाले भाई को ला तब जाके हम reaction इसको प्रोसीड करके आगे फॉलो करेंगे नहीं तो नहीं करेंगे ठीक है simple तभी क्लोरीन जाता है अपने एक और भाई को लेकिए आता है तो यहां बनता है बीए सील टू ठीक है अब जब reaction में जब यह अलग-अलग होता है तो यह बीए बैरियम के आयन बनेंगे chlorine के आयन बने नहींगए यहां पे रिैंचन तोटा है तो चाहँ चाहता है यहां सभी के पाता है और यहां यही एकझाल से दिव जो सब्सक्राइब नोगों ने उपर वाला एक्षाइब करा यानि कि वाला उसको हम कंबिनेशन रेक्ष्ण भी कहा सकते हैं ठीक है और अभी जो हमने नीचे वाला यहां पर कंबाइन के निकाल के दिखाया हरा हुआ हुला डबल डिस्प्रस्में रेक्ष्ण हो सकता है तो यहां पर इक रेक्ष्ण वैं स्दुन में कई सारी पॉस्विलीटी कि हूसक्ति यह वह हो स्थी इसको स्मझ में आना चाहिए कि मौके पर लिखना क्या खांग को ठाल चलो अब hydrogen अलब ही तो hydrogen test भी पूछता है अगर पूछ दिया आपसे what is the test of hydrogen तो क्या करोगे simple कुछ नहीं करना है आप को करना क्या है आपको simple ले जाके hydrogen जहां से निकल दा है वहां पे matchstick ज़ला के matchstick ले जाके जहां तो स्ट्रिक तो Chrisには प्लेसे से प्लेस करें चैनलिए वहां पर क्या होगा वहां से प्रसुल zon न निकल ही मेंट भर जाई प्रसूbor दृट मे optics सांट की आज निकल आएक टुम्पर करेंगा योई यह वैसे पटपी आवाज निकल के आई ली ठीए तो ऐसे हम टेस्ट कर सकते हैं कि क्या कि जो हाइड्रोजन है कि टेस्ट कर सकते कि वैस तरहीं में हाइड्रोजन गैस हाई कि नहीं है लिए ठीट समझे चौब नेक्स्ट विटा आपके सामने इसको हटाना पड़ेगा यहां से तो उसकी बाद नेक्स्ट कोशन आता है राइट अब बैलेंस इक्वेशन विट सेट सेंबल और फॉल्विंग रियक्शन अब देखो इसमें बैलेंस रियक्शन करके दिखा हो बैई तो यहां पर हम इस को देख लेते हैं थ्वड़ा सा बैक्वेशन में क्या बोला है यहां गौर करो तो solution of barium chloride अब बैक्वेशन क्या होता है तो barium का होता है ba और chlorine का होता है Cl और अभी हमनों पढ़ाना को barium का balance 2 होता है तो यहां बनेगा ba-cl2 simple आप देख लो बैटा यहां पर बना ba-cl2 और हमने sodium sulphate को water मिला रिया यानि na2so4 दोनों को मिलाया तो क्या बन गया ba-so4 और naCl दोनों बन गया और गौर करो अभी जो मैंने ऊपर question बताया न आपको वही same scene यहां पर भी आपको देखने को मिलेगा कोई ज्यादा question नहीं सेम सीन है ऐसे examination में ऐसे questions आ सकते हैं तो आप इसके उपर focus करें हैं भाई क्या क्या आ सकते हैं focus करने का scene है कि आप इसको balancing के लिए बहुँ जाया attention नहीं लेना ठीक है आप किल सामने अगर आ गया और मिन मौके पर को strike कर गया तो कर जाओ नहीं कर गया तो थोड़ा lift कर दो आखरी के लिए छोड़ देना जब आखरी में आपके पास वक्त बचेगा तो उसके उपर attempt किया फर जाएला टीकिए च्याओ चोंडन यह सोडियम-ंस-solution के अधा इसंफुर ऐसे हमने जब असीर में लिए यह गा वह बन जाएंगा वह तो यह sono H चला जाएगा सी यह के पास और चे पास तो अ-सइंब टयाएं घ्सीट कर बुष्ट्ट लजद मारे है सिंपल ठीक है जो नेक्स्ट विटा हमारे सामने है कि यह अब देख लो उपर यहां विटा आपके सामने है कि इस ताइप का कोशिण बहुत कॉमनली आ सकते हैं इसमें कोई दो रहने कि नहीं आएंगा आ सकते हैं वह ज्यादा चांसे बनते है इस तरह के कोशिण के लिए कि तो एक कोई सब्स्तांस एक जिसका विश्वाइशिंग के लिए करते हैं नियम दर सब्स्तांस एक से नाम देखो भई और उसका फॉर्मला देखो दुसरा है राइट दर रियक्शन डिस्टांस एक्षिट वाटर और पानी के रिखे दिखाऊ कि वस पर पानी संग आप जो घर में whitewashing वाइट वाला काम गांटा है लिए जो चूना होता है अब जो पानी किसेलं बहुत ढळगडा के रेट करता है और मागता है केलसियम हाइड्र उक्साईब यानि कीलसियम हाइड्र साइड जो क्या जिंदा चूना और बुजा चूना उसको को बोलते हैं हम लोग calcium oxide और जिसमें मुर्दा चुना होता है याने कि मरा हुआ होता है इसको बोलते हैं calcium hydro oxide ठीक है यह बदा सहीं आता है अगर हम लोग देखेंगे इसका reaction तो आप देख लो इसमें है calcium oxide में जब हम पानी मिलाते हैं तो calcium hydroxide का को मिल जाता है साथ में heat निकलता है जिस बरतन में आप उसको चुने को मिलाओगे न वरतन पूरा पूरा गरम हो जाएगा यानि यहां पर इस reaction से एक चीज़ हो सकता है हम इसको बोल सकते हैं exothermic reaction क्यों क्योंकि exothermic में heat क्या होती है बाहर निकलती है और यह जो condition आया है कि जिंदा चुने से बुझे चुना बना रहे हैं यादि क्विक क्लाइम से बना रहे हैं पानी की मदद से इसका मतलब हम यहां पे यह एक 100 थर्मिक रेक्शन की बाद कर रहे हैं तो अगर पेपर में कहीं एक स्थेर्मिक रेक्शन की नाम दे दीना है चेष देना पूरा बनिया से खाता नहीं है ठीकिया है सीन था यह जो जामपर है वो जैसा कि NCRT का INTEXT है तो आप NCRT का INTEXT में 1.7 वादा उठाकर देखना कि क्या है क्या है क्योंकि हमने भी यार तो किये नहीं कि रटा मार के बाइटे हैं लो मेरे पास इस समय तो NCRT का INTEXT होएगा ने ठीक है आप उसको देख ले ना क्या है नेक्स्ट इसमें है water contains two parts hydrogen तो अच्छा इसकी बात ही गई है तो अभी देख लो मान लो कि water की अगर आप electrolysis करोगे ना बिटा जैसे उस figure कि अगर water की electrolysis करोगे तो water दो पारगे टूटता है एक बात हमेसे देमा में रखना वाटर को हम हीट करके दो भाग में नहीं तोड़ सकते वाटर को जब भी हीट करोगे तो भाब बनेगा वह hydrogen और oxygen कभी अलग नहीं होता है तो water के hydrogen oxygen को अलग करने के लिए हम करते क्या है उन दोनों को अलग करने के लिए हम electrolysis प्रक्रिया का उपयोग करते हैं अब इस प्रक्रिया में क्या होता है कि electricity का प्रयोग करके पानी के molecule को अलग-अलग तोड़ा जाता है जिसमें एक test tube में hydrogen और दूसे test tube में oxygen अलग-अलग क्लेक्ट हो जाता है और यहां पर इसको कहते ह और जो गैस निकलता है तो वह गैस निकलता है एक hydrogen निकलता है और एक oxygen गैस निकलके बाहर आता है क्या होगा कि क्या होगा कि अगर हम copper solution के में अगर एक लोहे की क्या कर दें तो होगा कि वहां पर reaction हो जाएगा ठीक है कभी गौर करने डीप करके कि वहां पर reaction होगा क्या कि जो iron होगा या पर जो iron है वह copper sulphate को क्या कर दे रहा है क्यों जैसा कि copper sulphate का जो कलर हो ब्लू कलर को होता है और जो ही iron उसके अंदर जाके मिलें बिटा तो iron कलर क्या हो जाएगा इसको बना देगा iron sulphate यानि पहले copper sulphate तो अब क्या बन जाएगा iron sulphate और copper वहां से अलग हो जाएगा और solution color चले जाएगा green हो जाएगा यानि blue से क्या हो जाएगा जाएगा सिंपल नेक्स्ट आपके सामनी कोशन पूसकते इंपोर्टेंट नेक्स्ट एक और एक्टिविटी आ गई कि डबल डिस्टेंट एक्टिविटी 1.1 से हो यानि एक्टिविटी है फिर देख लेंगे सोडियम कार्बोनेट रेक्ट विच्ट सोडियम क्लॉराइट यानि कि अगर हम सोडियम कार्बोनेट को नमक डिजसक्र instant क्या बनेगा यहाँ पे बनेगा बिटा केलस्य Kathryn sin the Canon the sound Ond was charged with calcium's देख walks दिन डहीं क्या and आखे खराब हो रखें लगा रहा है कि कोई ने हम लोग आपके लिए आखे भी खराब करेंगे तो यहां पर ध्यान नहेंगे हम लोग के संग मिक्स होगा तो कैल्सियम कारवॉनेट बनेगा और सिंपल क्या है कि इने टू-COO3 यहां पे यह निकल के समझूड जाएगा और जो CO3 है वो समझूड जाएगा तो ऐसा होगा तो बनेगा कैल्सियम कारवॉनेट दूसरा बनेट पर है अब हम यहां पर इसको बोल सकते हैं क्यों एक में से निकल के दूसरे जोड़ रहा है तो उसको डॉपल है यहां पर है कि यानि यहां पर oxidation की बात हो रही है तो सिंपल आपको बता हुआ तो oxidation का मतलब जिसमें oxygen की addition हो ठीक है और reduction का मतलब जिसमें hydrogen की addition हो ठीक है तो इसको हम लोग oxidation reduction बोलते है इसका एक उल्टालर प्रोसेस भी है लेकिन मैंने जहां भी बोला आप confusion हो ठीक है तो मैंने सिंपल सोचना है कि आपको जिसमें oxygen एड होता हो वही oxidation है जिसमें hydrogen एड होता है वही reduction है इसको गौर करो यहां पर na में o जुड़ गया तो na2o बन गया तो यह क्या हो रहा है सिंपल एक बार फोकस करेंगे डवल बार फोकस करूंगा तो आप नहीं उस पर नहीं करना है को कली पर है नो कली फूजन एकदम सिंपल आपको clear cut answer रखना है नएक बटा copper oxide plus hydrogen क्या हो जाएगा यहां से oxygen हट जाएगा वह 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 है चल जाएगा यहां यहां से की hydrogen ने oxygen को लेके भाग गया ठीक है तो ऐसा कि copper oxide से oxygen अलग हो गया ठीक है तो यह तर दूसरा प्रोचिजर क्या था भई पहला था कि oxygen जोणने से oxygen होगा ठीक है और hydrogen जोडने से क्या हो गया सİंपल ठीक है कि यहां पर copper oxide में इसा vibot oxygen निकल गया है उसका मितलब हुआ यहां पर reduction simple ठीक है और hydrogen में oxygen जुड़ गया है इसका मतलब यहां पर हो गया hydrogen का oxidation simple थोड़ा से मनने करना कि इसको जान होगे तो थोड़ा से दिक्कते होंगे ठीक है इसी देख से फोकस करो hydrogen जुड़ेगा तो reduction और oxygen जुड़ेगा तो oxidation ठीक है और वाइस वरसा कर देना simple नेक्स रिटा आपके लिए कि which of the statement about the reaction will correct कौन-कौन से statement है जो correct है ठीक है तो simple है कि incorrect है कौन-कौन से incorrect है तो यहां पर lead oxide दिया है carbon दिया है lead दे दिया अभी reducing क्या है कि A और B बिल्कुल correct है क्या है lead is getting reduced यानि lead क्या हो रहा है और oxygen है यहां पर oxygen हट जा रहा है तो reduce हो गया और carbon dioxide is getting oxidized यानि C oxidized हो रहा है यह क्योंकि carbon dioxide कहा oxidized हो रहा है ठीक है हाँ oxygen हो रहा है carbon is getting oxidized यानि carbon oxidized हो गया है ठीक है तो इसमें क्या scene है next lead oxide is getting reduced lead oxide reduce हो जाता है इसमें हम यहां पर mention कर सकते हैं हम यहां पर देने की साब से कि यहां पर चारो पॉइंट बिल्कुल सही है ठीक है कड़बड नहीं है तो कैसे कैसे देख लेते हैं हम लोग चारो पांट यानि carbon oxide oxidized हो गया तो नहीं तो सही कौन से बढ़ा सही है carbon is getting oxidized carbon oxygen जुड़ गया और दूसरा है lead oxide is getting reduced यानि इसमें हो गया प्रोब्लम तो हम बात करेंगे c or d is the correct option ठीक है क्योंकि इसके अंदर क्या हो रहा वही carbon oxidized हो जा रहा है ठीक है देख लो यहां पर सपा सपा carbon oxidized हो गया और lead oxide reduce हो गया क्योंकि lead oxide था अब बात करेंगे अब बात करेंगे fe2o3 plus al al2o3 plus 2 feo यहां पर क्या हो गया तो यहां पर fe2o3 और al यानि की al ने feo क्या कर दिया displace कर दिया तो यहां पर हो गया आपका displacement reaction ठीक है simple al ने feo कर दिया तो displacement reaction चल्ड नेक्स्ट next step what happens when dilute hydrochloric acid is added to iron filling क्या होगा कि अगर dilute HCl को iron filling में डाल दिया तो तो बैटा दिखते हैं तो ऐसा होगा कि iron और HCl मिलके feCl2 बनाएंगे और hydrogen gas निकल जाएगा तो यह वादा option है hydrogen gas and iron chloride are simple ठीक है आप इसको tick लगा सकते हो answer में next step what is balance chemical equation तो यह simple है balance chemical equation क्या होता है ऐसा equation जिसके अंदर हम symbolic representation करके किसी भी तरह की chemical को represent कर सकते हैं उसको chemical equation करते हैं balance condition तब है जब reactant और product दोनों के दोनों क्या सोक करें दोनों के दोनों बिल्कुल balance हो तो उसको हम बोलते हैं balance chemical equation उसको हम बोलते हैं balance chemical equation उसको दिखाता हूं उपर देखलो एक reaction है यहाँ पर iron F1 एक्ठ है यहाँ एक्ट है पुरा left hand side को एक्ट है और right hand side को product कहते हैं तो left hand side में iron है iron जब एक molecule है एक item है इधर भी iron एक item है hydrogen जब दो आइटम है यहाँ पर हाइड्रोजन दोट है और यहाँ पर chlorine दोट है यहाँ पर chlorine दोट है जाते हो ठीक है next is translate the following statement into chemical equations and then balance them सबसे पहले क्या करना है कि आपको इन सबको पहले translate करना है equations आ सकते हैं सबसे पहले इसको translate करो उसके बाद इनको chemical equation को balance करो यह double काम हो गया वही हो गया कि वहीया सबसे पहले खिचली बनाओ और फिर खाओ और इससे पहले क्या था खिचली उठाओ हाथ से और खा जाओ ठीक है तब थोड़ा सा समय लगेगा इसने के बाद हाट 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 कंबाइड नाइट्रोजन टूफ़ार मोय था तैक लगए तीसरा आप नीडर मोगेन शल्फड यनी यह पर Kinder कोई जगा रिक्षन यूच करता है अगर आपसे पुलिया पीपीटी का फॉर्मेशन कैसे होगा तो आप यह सी ओप्शन चेप देना यह हो जाएगा यह हो जाएगा यह जाएगा यह जाएगा इंट करके के बना दिया और है और कर लिया एक और सीन में है कि इसका बोथ हैं और आपको करना है ठीक है लेकिन मैं बता दूंग बात कि अगर कभी मांचो जल जलीम की चक्कर में अगर बैलेंस नहीं हुआ तो डाल अटेंशन मत ले थोड़ा सा आप लास्ट में जो आपके पास आदे करना है आपको पेपर के धाई घंट में बनाना ह इसको आपको कॉपी और कलम चाहिए आप कॉपी कलम उठाओ एक बैलेंस करो और फिर कोई डाउट तो आप इसमें नजर मैच कर लो ठीक है चल नेक्स्ट बैटा यह भी सेम वही बैंसिंग केमिकल इवेशन आपको यह सब सिखना पड़ेगा क्योंकि एक क्लास कर लो इसके प्राब्लम होगी तो भाईया दिक्कत होगा क्योंकि कंबिनेशन जो रिया कैमेस्ट्री में तो यह अच्छे कहसे कोश्टन आते हैं अब आएंगे तो भाईया नंबर लेके जाएंगे नंबर लेके जाएंगे जिसके अंदर से उचिस रेक्शन में से हीट बाहर निकलता ह जैसे अभी हमनों चुना वाला केस किया था वह एक्सोथर्मिक है उसमें से हीट बाहर निकलता है और एंडोथर्मिक क्या है एंडोथर्मिक जिसमें हम हीट देते हैं तो हम उसे बोलते हैं एंडोथर्मिक यानि घरों में हम खाना बनाते हैं वह एंडोथर्मिक है क्यों क् तो अलग से उसको heat दे के पकाना पड़ता है तो उसको हम endothermic कहते है एक्सो थर्मिक करने का मतलब इसमें से heat निकलता है ठीक है तो simple heat के लिए अपसीन समझ लो वही चूना वाला जिन्दा चूना बजार से लेक्या हो पाने में डालो ओर simple अपने हाप उसमें से गरम बहाँ निकलना लगते है तो वह एक्सो थर्मिक कह सकती हो ठीक है एक ओर सिने थर्मिक है आप खाना खाते हो तो देरे देरे पसरे किया हो जाता है गरम जाले क्यों यह भी एक्सो थर्मिक है ठीक है इसमें से हीट क्या रही है प्रोडूसर के बहार निकल रही है फिगर होगा चल नेक्स समय बात कर लेते हैं वाई इस रेस्पेरिशन कॉंसिडर्न एक्सथर्मी अब इधा हम खाना खाएंगे तो यह पचाएंगे जब पचाएंगे तो सरीर में बहुत सारी प्रक्रिय होती है जिसके अंदर ऐसे कि हम बात करो थोड़ा सा बेसी हेटकर सलतें है तो इससे हमारे वाटे मेश करता है और से हमारे बादी हाज़ counties कर ус omExxor thermic interaction क्याता है इसको must explain करना आप लोगे next है why are decomposion reaction called the affiliate of the combination reaction क्यों ऐसा क्यों है क्योंकि combination में क्या होते है A plus B मिलके A B बनता है okay combination क्या होते है की A plus B मिलके A B बनता है लेकिन decomposion उल्ता हो जाता है यह क्या होता है A B टूटके A plus B मिलन जाता है देख लो आप यहां पे नीचे सबसे पहले combination क्या होता है पानी और oxygen में water बनाता है और ultimate decomposition में फाइप पानी टूटके है hydrogen और oxygen बनाता है simple ठीक है next आपके लिए write one equation decomposition reaction where energy supply in the form of heat, light, electricity heat, light, electricity के form में decomposition करने के आपको बता नहीं है तो सबसे पहले heat बना बटा iron sulfide को heat करोगे तो iron oxide बनेगा sulfur oxide बनेगा sulfur tri oxide बनेगा यह हो गया आपका इसको बोलते में थर्मल डिकंपोजिशन बनते है next आपके डिकंपोजिशन बना लाइट तो सिल्वर क्लोराइड है light के presence में silver अलग हो जाता है आप यह वाल एक्जामपर यहां पर चेप सकते हो वैसे तो यहां पर iron oxide के लिए है लेकि मैंने कहना है कि जो आसान एक्जामपर हो वही लिखना है ठिक है चलो current is our दूसरा डूसर क्रता है यह कंपोरिप्सेंट करता है याजी इदर मेंपों दो लोग है और इधर एक लोगुटा इधर दो लोग इजाएगा अपने में पर मेंपों या में पर दो जाएगा हो हो ज़िए इसकोutto?, बन दो दो होता है यह जाएगा इसको करेगा आए जाएगा इसको करेगा तो डॉल दो बन दे दो दो candidate और displacement में 2-1 करेश्यों बनता है थीक है 2-1 और डॉल में 2-2 clear हुआ नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग क्या हो जाएगा हम लोग के सामने है है यह जाए बटा इन दे रीफाइनिग ऑफ सिल्वर तर रिकवरी ऑफ सिल्वर फ्रम शिल्वर नाइक्ट्री तो यहां पर अलग कर देते हैं यह भी प्रिसिपिटेशन रियक्षन इसमें क्या होता है कि जब भी हम दो केमिन मिलाता है तो एक नीचे ना नीचे के साइड में कुछ वाइट कलर का या या फिर यह लो कलर का पाउडर जम जाता है है उसको फीबीटी कहते हैं फिर फ्रिसिपिटेशन यह फ्रिंस पिगण्यक्छ गैख एक प्रिसिपिटिए Character है यह को आपको बी सबसी कौना मिलेगा है यह प्रिसिपृटेशन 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 प्रिसिपृटेश हम है यहां पर co2 में से 1 co हो गया है ठीक है और जो है उसमें एक और जूड़ गया है यांनि को देखो कि अधिश्टियों यहां पर यह हो गया है दूसरा कॉपर में हम ऑक्सिजन का यहां पर कॉपर का ऑक्सड बन लिए ठीक है तो दोनों में दोनों लोगा केस में ही ओक्षारियान काunu है ठिक है जहां पर इडिशन और ऋक्षीम ही इ़्यान More और यहां पर क्या होन गया है यह जग से लॉस होगा है और कॉपर ऑक्साइड में से जब ऑक्सीजन निकलेगा तो यहां पर भी लॉस हो गया कह सकते हैं ओक्सीजन के एडिशन कौन लोग ओक्सीजन کہ सकते हैं ठीक है जो दुल जिट्रेक्श पर पाट इस सानी ब्राउन इेलेमेंट और हींट प्लेट अब घृट आस्प Ministry और अंद क्मपॉंट फोफ है यहां पर दूसरा नहीं लिखना है ध्यान से इसलिए पड़ता है चैनल करता नश्ट कर देता इस वजए से बहुत खतर ना इसलिए हम आरे अर्डीकल को तो एक रेगुलर इंटरोग टाइम पर पेंट करते रहते हैं ताकि उस पर रस्टिंग का कंडिशन या कॉंसेप्ट ना लगी ठीक है चलो नेश्टे बीटा ओएल एंड फैट कंटेनिंग फूड आइटेम फ्लस्ट विट नाइट्रोग जो भी पैकेट फूड होता है ना ज वो उक्सीजन को उस पैक के अंदर नाइज से रहत है पाला कर्दिशन और दूसरा जो नाइट्रोजन होता है वो फूड के संग रियक्ट नहीं करते हैं नहीं करते हैं और दूसरा शीजन आने से हम हाँ पे रोकता भी है दबल दबल काम का हो गए इस वाजay से नाइट्रो से देना है वह है कि corrosion और rancidity तो corrosion क्या होता है तो भाई जब rusting of material यानि कि जब material rust करने लगे जब moisture के वज़े से chemical वज़े से को बोलते है वीटा corrosion ठीक है अब example क्या है corrosion क्या तो iron corrosion कर दो तो Fe plus 3O2 NH2O बनता है 2 Fe 2O3 NH2O इसको बोलते है हाइड्रेटेड और इसी का नाम है रस्टिंग ओफ ठीक है तो corrosion क्या होती है रस्टिंग होती है यानि और ऑक्सीडेशन हो जाता है जो भी खाना पीने खराब होता है उसको क्या इसको कैसे कम कर सकते हैं तो हम बारबाद नहीं हो जाएंगे यार कई से जितना कमा है इन अतना खाना पड़ेगा तो लपड़ेगा तो लपड़ेगा इसको कैसे करेंगे तो पहला है storing food in airtight container हम इन खानों को airtight container में रखेंगे दूसतरा storing food in refrigerator हम खानों को फ्रेज में रखेंगे तीसरा adding antioxidant हम खानों के सब्सक्राइब करेंगे जिसमें एक आता है बैचा हम यहां पर नूर के बता रहते हैं आपको क्या आता है एक आता है हमारा यह देख़ो पर एक आता है antioxidant में बी एक एक यह होगा बैठा बी एचे और एक होता है बैच और एक होता है बैच और यह एक टी बहते होगे ठीक है यह दो तरह के यहां पर प्रयोग करते हैं और दूसरा आखरी है इस्टोरिंग फूड एन इन एन अवर्मेंट आफ नाइट्रोजन और जो हमको फूड होता है उसको हम नाइट्रोजन बेसे से यहां पर जबसे ज़्यादा होता है वहां पर अपयोग करना चाहिए ठक है यह होगा चेप्टर वन समाब अब हम बात करें चेप्टर टू की अब हम लोग बात कर लेते हैं Chepter 2 की ठक है अब चेप्टर 2 को वह बूर्ता यानि कि जिसमें हम लोग acid, base और salt तीनों के बाते करते हैं इसमें जो important question पर चर्चा करी लेते हैं चलो आओ चलते हैं हम लोग तो सबस्क्राइब पहला scene है यहां पर थोड़ा सा यह नीचे और कर देते हैं यहां पहला scene है कि you have been provided with 3 test tube हमारे पास 3 test tube है जिसमें से एक में distilled water है एक में aesthetic solution है एक में best solution respectively if you are given only one red litmus paper how will you identify the content of this test tube यानि कि अगर हमें बस एक litmus paper मिला है तो हम कैसे identify कर सकते हैं कि यह जो test tube में जो liquid है वो कौन-कौन सा आता है तो यह करके वीटा यह वादा questions पेपर में जरूर देर्मे को मिलता है तो इसको ध्यान देगे वीटा कुछ steps है इस steps को follow करते वे लिखेंगे तो भाई आपको नंबर अच्छा मिलेगा पहले हैं सबसे पहले test tube को मार करणो ABC दूसरा a drop of solution test tube is put on the red rhythmus paper तो आपको red rhythmus paper से test tube में A में से एक drop पस निकालना है और red पर डाल देना है और same repeated with solution B and C और वही same आपको B और C पर क्या करना हुआ if I will change color to blue यानि कि अगर इन तीनों में से कोई भी color blue change किया तो समाद लेने बटा कि वह क्या है उसको eliminate कर दो और वह clear हो गया कि भाईया जो red को blue कर दे वह क्या है base simple अब आते बटा तीसरा case अब जो remaining two है उनमें से एक तो clear है कि एक acid के और एक neutral है तो अब हम इसमें से basic solution एक drop क्या करते है mix कर देंगे two solution में separately and then drop of this solution is put on the red litmus paper ठीक है अब एक बार देखो क्या करना है बटा कि आपको आपको उत्रपाइस लोगे कि basic कौन सा है तो basic में से एक बून निकाल नहीं है और एक neutral में से और एक बून आपके acidic में से दोनों को mix करके और फिर red litmus paper क्या करना है चेक करना है अब की बार क्या होगा बटा कि जिसके जो neutral वाला होगा उसके अंदर अगर acid डालेंगे तो वो acid हीश होगा ठीक है तो हमको clear हो जाए यह वाला क्या है क्योंकि वो नहीं color change कर रहा है ठीक है तो यह चीज़ हो जाए और अगर neutral वाले के neutral वाला acid में अगर ऐसा करेंगे तो neutral हो जाए तो वो कोई color show नहीं करेगा तो हमको पलच जाए कि जो color show नहीं किया वही क्या है वही है आपका acid और ऐसे इसको note करना है वहाँ पे copy में तब जाके आपको पकाया दे नमबर मिलना माला है ठीक है next question बेटा part 2 में आते हैं why should cord and short substance not be kept in brass and copper vessel तो ऐसा क्यों करते हैं ऐसा इसलिए करते हैं कि जो भी cord cord and short substance रहते हैं और अगर हमने brass के product में brass के समांग में रखा उसको ठीक है brass के समांग में रख दिया तो brass के संग या फिर copper के संग react करके और hydrogen gas का formation कर देता है और hydrogen gas के बंदने को वेज़े से जो खाना होता है खराब हो जाता है और हम उसको खाएंगे तो हमें gastric problem हो जाएगी फिर खतरनाक हो जाएगा घरों में इसलिए हम source card और source substance को brass और copper vessels में नहीं रखते हैं next वेटा which gas is usually liberated when acid rate with metal जब भी acid metal rate होता है तो कौन सा gas निकलता है दिमां में रखिए हमेशा hydrogen gas निकलता है ठीक है और कैसे test करेंगे तो एक क्या करते हैं मैंचिस्टिक ले जाएंगे और वहाँ पर पॉप-प साउंड लाएक हम लोग check कर सकते हैं clear हो जाएगा कि हाँ यही क्या है यही है hydrogen gas next वेटा हमारे सामने metal compound a react with delta to produce effervescence the gas evolve extinguishes of burning candle right of balance chemical equation यहीं गौर करना वहाँ जो metal a है ना वो dilute essence react करके एक effervescence मैंने कि छन से तूटी तेरा सपना यहीं इस टैप के चन से आवाज निकलता है और वह जब वह जो गैस हम candle से पास करते हैं तो candle क्या बुच जाती है तो ऐसा इसलिए है कि हम calcium carbonate calcium carbonate को हम reaction क्या करते हैं जब ऐसा करते हैं calcium chloride बनता है carbon dioxide gas बनती है और H2O वहाँ पे आपका निकल के आता है और फिर जब हम H2O को CO2 को पास करते हैं तो आप जाके मुंबत्ती के पिज़र पूली तरफ से पूच जाती है clear next question तो next हमारा part 3 में next है why do SCL, HNO3 etc show acidic character in aqueous solution with solution of compounds like alcohol, glucose HNO glucose do not show acidic character जो SCL है जो HNO3 है एको सलूशन में जबकि alcohol और glucose ऐसा नहीं करते है क्यों ठीक है इसलिए तो जितने भी acid होते है उनका जब अच्छा ही conductivity करते है लेकिन जब हम बात कर लेता है इन तरह की सब्स्टांस की जैसे alcohol की बात करें तो वह hydrogen छोड़ते ही नहीं है extra hydrogen होता ही नहीं उनके पास इस वज़ए से acid character show नहीं करते हैं और show करते है नेक्स्ट हम लोग बात करते है why does why does an acid conduct illicitive अभी बात की जब भी acid को हम पानी में घोलते हैं तो वह ions छोडते है hydrogen के फ़र्म में और जो की illicitive conduct करते हैं simple next time आपके सामने next time हमारे पास why does dry HCl gas not change the color of the dry litmus paper क्यार जब जो dry gas होती है dry gas होती है HCl की dry gas होगी अगर हम उसको dry litmus paper पास करा हैं तो क्या कोई litmus paper में चेंज होगा तो इसका अंसर है नहीं चेंज होगा क्यों क्योंकि अगर dry HCl है उसके अंदर कोई भी water के molecule नहीं है और litmus paper भी dry है उसमे water के molecule नहीं है तो litmus paper कोई भी color show नहीं करेगा क्योंकि उसके उपर hydronium आया नहीं बनते है ठीक है इस वज़े से जो dry HCl है वो color change नहीं करेगा ठीक है इसके बाद next है next है करेगा while diluting an acid why is it recommended that the acid should be added to water water not water to the acid यानि जब भी हम dilution करते हैं तो ऐसा क्यों recommend करेता है कि acid में पानी मलब कि acid में पानी नहीं डालना चाहिए जबकि पानी में acid जाना चाहिए इसके पीछे बहुत ही जवर्दस्त logic है क्या है कि just suppose कि वीटा कि एक पीकर है जिसमें भरके acid है ठीक है जाती है तो अगर हम पानी की एक पून डालेंगे acid में तो क्या होगा वो पानी बिलकुल split कर देगा छिटवा देगा पानी को तो जिसके वज़े से वहाँ पे damage हो सकता है क्यों क्योंकि पानी के संग acid के एक्सो थर्मी देता है heat बाहर निकालता है तो जब ऐसा करेंगे तो जो acid प्रजेंट होगा वो atmosphere में इस्तलाश हो जाएगा यानि कि जो ही एक्सो थर्मी करेगा पूरे atmosphere में छिटा जाएगा और हमें बहुत ज्यादा हनिकारत कर सकता है अगर हम आपे मौजूद हो तो तो इस वाज़स हम करते हैं कि हम पानी की अंदर acid डालते हैं जिसके वो भी dip-dip करके बहुत slider वो जो rod उस rod का प्रयोक करते हैं और उस rod पे बूद-बूद डालते हैं कि धीरे-धीरे पानी में acid डाल क्या हो मिक्स हो और वो जो reaction है वो काफी कम हो काफी कम हीट प्रोडूस हो ताकि यह पूरा का पूरा पूरा reaction वैटा easily conduct हो सके और हमें dilution after acid मिल सके ठीक है नहींसे वैटा how is the concentration of hydronium ion effect with the solution of acid is diluted ठीक है तो जब भी acid को dilute करते हैं तो जो hydronium ion होता है volume का क्या होता है जिसके वाज़े से जो acid का जो strength होता है उब क्या होता है चाहिसी बात है hydronium ion degrees होगा क्योंकि hydronium ion के वज़े से ही तो acid की छमता है acid का power है और hydronium ion ही जब कमजोर हो जाएगा कम हो जाएगा तो क्या acid पहले की तरह पुराना acid जो उसकी power उतनी हो जाएगी नहीं जाएगी डिक्रीज हो जाएगी नेक्स्ट है कि यान कि जब हम hydroxide ion क्या हो बटा तो जब हम बहुत ज्यादा hydroxide sodium hydroxide डिजॉल्व कर देंगे पानी में तो भाईया hydroxide ion क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा तो जाहिर सी बात है कि hydroxide ion बढ़ने का वज़े से वह उसकी basicity value क्या हो जाएगा बढ़ जाएगी यान क्यों कि wing की बढ़ की भाईया उसके अंदर hydroxide Business क्या हो जाएगा बहुत जदा बढ़े या क्यों क्यों कि हमने इसके अंदर based क्या कर दिया mix कर दिया है तो बढ़े का या आयन तो क्या हो बढ़े ही घड़े इसमें कोई इन नमर से रहे जदा जिसका स्वाल सिर्ट के पास ज्यादा हो तो चीसे पर जाते हो और जिसका इठ होगा मुझा और उसकी पर उपर होते हैं इस वज़े से हम से ठीक है चो नेक्स्ट इविटा हम बात करते हैं वाट देख कंसेंटर्शन एच प्लस आयन एफ अगर हम बात करें कि किसी भी सुलूशन अगर एच प्लस आयन बहु ज़्यादा इंक्रीज जाता है तो हम उस सुलूशन को बोलेंगे बेसिक अगर और किस सुलूशन में और उसको बोलेंगे बेसिक सुलूशन ठीक है तो हम बढ़ा तो लिख सुलूशन ऑजो एच प्लस आयन थो एसा क्यों जो बेसिक सुलूशन होता है है उनके पास भी होते हैं लेकिन उनकी जो होती है यान की का फीक कम होती है इस वह सकते हैं कि बेसिक में भी होते हैं ठीक है जो खेत होते हैं कि जो मिट्टी होती है धिरे-धिरे इन तीनों में से किसी का इपरोग करते हैं और हमारे जो मिट्टी होती है ठीक है उसकी फिर से जो नुट्राइजिसम वैलू आ जाती है और फिर से वो कल्टिवेशन करना शुरू कर देती है ठीक है नेक्स्ट नेश्ट है वाट इस दो कॉमन नेम आफ कंपाउंट सी यो सी यह तो यहीं क्या है कंपाउंट क्या इसको बोलते है ब्लीचिंग पाउडर ठीक है और उसका इपसी नेम कैल्सियम ऑक्सी खिलोराइट ठीक है यह गया फिर सब्स्टांस वीच विच विच वन ट्रीट में है क्लोरीन इल वहां पर बिटा आपको ब्लीचिंग दे देगा नेयर्ट ऑच्एंट जो कंपाउंट है वहारुट को सफटन करने में क्या मता है और आपका वासिंग सोडा वासिंग सवासिंग सुदा को मिलाद होंगे ना तो हाड वाट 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 ड सौ तो वहाँ पर सोडियम कार्वोनेट को हीट करोगे तो वह बन जाएगा सोडियम कार्वोनेट वाटर का वाटर और कार्वन एक्साट वीटा बहार आ जाएगा ठीक है तो यह सिंपल हो जाता है मलब की एक्सेंट के लिए और वाटर के वीच में तो वह बन जाएगा जिपसम के बन जाएगा जिपसम तो वह बन जाएगा जिपसम तो इस का फॉर्मूला होता है काल्सियम सेलफ़ेट हेमि हाइडरेट यानि 1 by 2 S2O यानि आधा पानी होता है और इसमें देड़ पानी मिला देते हैं तो बनता है CSO4 2 S2O जिसको जिसको हम बोलते हैं घिपसम ठीक है और यह ऊगे इंपोर्टेंट इसमें रखेंगे प्लस इंपोर्टेंट यूजेश क्या है खिलाए बहुत कॉमन एंसर है अगर आपको इस तरह कोशन अगर पूछ दे कि तो आख गया है आपके सामने वह है बिटा कि एक शुलूशन टॉन टॉन्स ब्लूब अगर एक सुलूशन ब्लू कर देता है इसका मतलब उसका पीज क्या विटा तो इन चार ऑप्शन में हैं दसवा ठीक है बाके सब तो एसेडिक हैं और यह दसवा नमबर है आपका बेसिक नेक्स्ट एक सब्सक्राइब तो गेश देट लाइम वाटर मिलकी तो इस अगर हम जो अंडे के छिलके होते हैं उनको तोड़के और मलब पिटा क्या करते हैं किसी डाल देते हैं और वहां से गैस निकलती है और गैस लाइम वाटर को मिलकी कर देती तो बताओ उस सलूशन मे क्या था तो वह सब्सक्राइब क्यों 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 क्योंकि जो अंडे के शल्स होते हैं वह कैलसियम कर्बोनेट के होते हैं अगर हम तेन अगर हम 10 लेते हैं तो हमको 8 ml चाहिए होता है उसको नुट्राइज करने के लिए तो सोचो 20 ml लेंगे तो हमें कितना चाहिए लेकिन मोके पर आपको दिमाब में रखना है कुछ भी पूछ सकता है डिरवा सकता है आप डरना नहीं अराम से सामना करना और उस चीज़ को समझते हुए चलना ठीक है जब आपका हाजमा खराब हो जाता है यानि पेट खराब हो जाता है तो कौन सा मदब की आप यूज करते हो तो जीट करते हैं एंटासेट जैसे डाइजिन होजीन आती है वह एंटासेट होती है ठीक है नेक्स विटा राइट वाट एक्विशन एक्विशन तो भी यह इसको तो दब को ध्यान देखना ही पड़ेगा कि डाइलूट सलफॉर को जब जिंक से रेट करेंगे तो जैन है अगर आपको दिमार में थोड़े थोड़े कॉंसेट्स हैं तो कोई भगाने वाला नहीं यह निमाग से ठीक है कोई निकाल सकता है सब्सक्राइब करना कुछ नहीं होता है जब भी अल्कॉछ को हम पानी मिलाते हैं तो उनके जो हाइड्रोजन होता है वह आयोनाइज नहीं होता है यह नहीं बनते हैं और आपको असिट बनाना किसी को भी तो आइंस का फार्मेशन ओना बहुत अवर्शक है अगर नहीं ळेंगे तो आईंस के वजह होता है होता है एस नहीं होता है और भी नहींघान देंCar a सिंपल है कि दीश्मी वाटर के अंदर लेटर ऊınd Griff deemed future all right इतना प्योंट है कि उसके तक अंदर कोई आइनिक फॉर्मेशन होता ही नहीं के मदद करते हैं जो होते हैं पानी की जब नहीं होता है तो वह अपने आयन को छोड़न नहीं पाते हैं जबकि पानी क्या करता है उनको हाइड्रोजन आयन को जिसे लीव करने में बहुत करता है टाकि जिसके वजह से वह इजली बीआवियर कर सकें अब पानी के इसे लिएग बीडी बीआवियर आधे डियावियर नहीं कर पाते हैं तुक्त नएध्व करेंगे ने सब्सक्राइब तो बताओ कि कौन सब्सक्राइब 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 गिंती होती है जिसमें एक जो होती है वह सबसे स्ट्रॉंग होता है और साथ होता है इनके बीच में जो भी आएगा वह इधर उदर कोई काउंट नहीं करते हैं ठीक है लाइन आप दिमाब में उसको रखेंगे ठीक है चलो एक्वल लेंथ सब्सक्राइब नेक्स्ट आफ यह फ्रेस्ट मिल्क है पी एच आफ शिक्स हाव दो यू थिंग पीज विल चेंज अटें इंटो कर्ट विटे जो पीज पीज मिल्क होता है यह लगबग एसडिक होता है जब भी कर्ट चैंज तो पीज रिडिस और जब यह परवर्ट होता है अब क्योंकि निक्साइब लेक्टो लेक्टो बैसिलस और अचिटो फिलस ठीक है और वह दोनों बहुत खतनाग होता है जहां जाते हैं असे अच्छा इस प्रज़ेंट होते हैं टीक है वह पीज में घड़ जाते है जो मिल्क में होता है वह बहुत चुटा सामांट बेकिंग सोड़ा डालता है और वह पीज को शिफ्ट कर देता है कि चोड़ा सा सोड़ा डालके ठीक है अब सिंपली बात है कि मिल्क मैं को अपने दूद को बहुत लंबे समय तक बेशना होता है इस सुबह जब से उसने दूद निकाला तब से और कमसे तस 11-12 एक वज़े तक बेशता रहता है अब इस बिच में अगर गर्मी के समय आया तो गर्मी के वज़े से और पीच वल्य टूद सकता है इसलिए जो मिल्क मैं नोते हैं वह पेंकिंग सोडा का प्रयोग करते हैं उसके बीच में सिंपल बात है अब जब प्रयोग कर देता है तो अलकलाइं हो जाता है ना अगर हम नहीं करेंगे शूर्ण मॉस्टर के साथ मिल्क क्या बना देगा तो जब भी एस्ट्रों जब भी आपस में मिलके और बनाते हैं इसको बोलते हैं इसको होता है और करता है तो हम क्या कर लेता है हम पी लेते हैं और जाके अंदर मार के सेवाश्माप्त कर देता है यह नेक्स्ट आपके सामने इंपोर्ण यूजिद ऊटा यह नि बेकिंग वासिंग बहुत करते हैं और इसका इसका यूज करते हैं या पर्मानेंट वाटर करते हैं तो वह जैसे को बनाने करते हैं तो आग जहां जहां लगी होती है इसलिए ध्यान से देखेंगे तो अग जहां जहां लगी होती है तो आप में वह जो अज़ा है बुझ रहे होगे धीरे धीरे अब यह जो है आपका चेप्टर टू एसीड बेस सॉल्ट यह भी हो जाता है समाप्त अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट चेप्टर की तो घ्री हम लोग देखेंगे तो अब हराँ तो अब यह होता है तो जो कौन सा मेटल है जिसको नाइफ से इसली काट सकते हैं तो वह है प्रेंट करते हैं और थर्मामेटर में प्रोपर्टी जिससे हम मेटल को एक पतली सी चादर चदरी बना सकते हैं उसको मैलेवेटी कहते हैं और डक्टिलिटी प्रपरटी है जिससे हम किसी भी मेटल को हम वायर में ढाल सकते हैं जो वायर से लो लगे होते हैं बिजली किनेक्शन उसमें ढाल सकते हैं उसको बोलते बिटा डक्टिलिटी ठीक है नेक् तो आरन को जब हम इस टेस्टिंग कर सकते हो नेक्स्ट है कैल्सियम का और प्रोटेशियम कराते हैं हम लोग तो कैल्सियम और प्रोटेशियम वह बनता है कैल्सियम का है और प्रोटेशियम का है और हीट निकल जाती है ठीक है तो आप हड्रेशियम का टेस्टिंग जानते हो पॉपप साउंड देगा नेक्स्ट विटा की सेंपल फुर मेटल से ए बी-सी-डी और टेकन आउट अट वस्लूशन दा रिजल्ट और टेलिट एस फॉलॉस मेटल एप यहां पर सामने सामने इनकी एबी-सी-डी की प्रोपर्टी लिखी हुई है जहां पर इनर का मतलब नो रियक्शन और डिस का होंगे विच दो मोस्त रियक्टी म्यटल थे इन चारों में सब्सेदा रियक्टी मैंटल कौन अब यह तो सबसी ज्यादा रादक्टी मितल आप दीखू लो कि सबसे ज्यादा रियक्टी मैटल है क्या शीन है कि इसcrs per श्लयतोरा ये ने को कि सो किस हैं णंतल मिलुन आगे साइसे मेंठाइब इन कितनी हो दो इस वज़े से हमें यहाँ पर हमने ग्फ इसमें सबसे ऊपर इसके वर्ट है एलमुनियम है कॉपर है कारव कारवन है एजी है यह तो बिल्कुल अलग लगाया ठीक है जिसमें हां यह यह जो यहां पर वी उपर मेंचन और जो क्या नेम है वह लोगा भी ए सीडी तो इस हम कहीं कैसा हो सकते हैं यह क्योंकि इसमें सबस तो के सबसे उपर रखा गया उसको उसके अरन आता है ठीक है और जो ऐख देख लो वह क्या है कि आई जोपर से जद कोपर से शहां तो इसलिए कोपर से अपर ऑगया जो ए उसके वाद सब्सक्राइब कोपर कॉपर सब्सक्राइब तो ऐसे पाइब चला तो सिंपल आपके सामने है ठीक है नेक्स्ट है बी सबसे ज़्यादा है बी को जब हम सब्सक्राइब करेंगे तो वह कॉपर को डिस्प्रस करतेगा और ब्लू कलर चेंज जाएगे ठीक है बिल्कुल और कॉपर सब्सक्राइब यहां से डिश्चार जाएगा इसे कोश्ट पूचे जा सकते हैं आपको पूट के यानि कि जब भी हम रेक्टी मेटल में डालेंगे तो कौन सा तो आंग बंगे बताएंगे बटा कि हार्ट्रस के लावा कोई दूसरा गैस रेक्ट नहीं हो सकता जब भी डाल्यूट एसेड में हम लोग उसका प्रियोग करते हैं ठीक है चल बहुत सारे मच्छरे यहां आप कि यह नेक्स्ट वट्विड यूब्सराव जींक डाल देंगे तो क्या होगा तो होगा कि जो जादे यूट गर या करेगा और इसलियूट हो जाएगा और आरण अलग हो जाएगी ठीक है नेस बीटा कि आपको सोडियम का अक्सिजिण का कर लेना बहुत इंपोर्टेंट ह पेपर में बादा है इसको बनाना थिक है आपको इसको बनाना थिक है और इंक बलंसी पता है ना इसको बहुत अच्छा कुशन है इसलिए होती है क्योंकि वह सारे के सारे इलेक्ट्र स्टेटिक का मतलब की आयनिक आयन से वह अटाइस होते हैं उनको तोड़ने के लिए बहुत ज्यादा एनर्जी क्या हो सकता है पड़ती है इसलिए इनकी मेंटिंग पॉइंट होती है ठीक है सिरुप नाइक से बीटा डिफाइन दफॉलिंग टम्स तुम को डिफाइन कर दो जिसमें मिनरल और गेंग आ गए तो कुछ बाते इसके डिसक्रसन कर लेते हैं अगर और में भी अगर यह कूशन के आंसर आ ब्लाइसे हैं के दो सुने पर सुभागा हो जाएगा आपके लिए मिनरेल तो मिनरल क्या है तो मोस्ट ओब देमाट्र और निकालने बाद ओर में सिंपल ठीक है डेफिनिशन इनका नेम तुमेटल विचा फोकस मत करो ठीक है असान असान चीज़ों करेंगे क्योंकि यह वैसे भी सल्दबस में है नहीं ठीक है विटा चाल नेक्स्ट यह भी करते हैं तो कौन सा मेटल वह बहुत करते हैं लेकि बहुत मिनल होता है इस वज़े से और नामेंट बहुत है नहीं कम होता है नेक्स्ट है अलॉय क्या होता भी या अलॉय है है हमोगिनस मिक्सटर करते हैं अब अलॉय होने से एक नए तरह कि मेटेशन होती है जैसे की स्टील इस्टील एक अलॉय है ब्रास हो गया ब्राउंज हो गया आपका अमल्म हो गया जो मरकरिक वह ता है उसके बाद आपका शोल्डर शोल्डर अलो घो दिए ठाई उक्ताय नियुक्त करते करते एक तरह का अलोई होता है ठाई है छलो बाइस नेस्ट विक दिएप कशन तो तो हम आरन के पैन के ऊपर क्या करते हैं लोग ठीक है आरन के पैन के ऊपर हम लोग यहां पर जो फ्राइंग पैन पर हम जिंग की कोटिंग करने से उस पर रश्ट नहीं लगता है तो अक्सर आप मारकेट में जो भी फ्राइंग पैन देखो गया उसके ऊपर जीसे इसलिए उसको नहीं हो जाता है नेस्ट वेटा आपके सामने है एन इलेमेंट ट्रेट विट अखिजन टो गीब कमपाउंड विट हाई मेलिटिंग पॉइंट यानि कि कौन सा एलेमेंट है जो ऑक्षिजन से रेट करके हाई मेलिटिंग पॉइंट कमपाउंड देगा तो वह है बैटा कैल्सियम जब भी रे यह प्राइल ट्री अटीज वर जुटिंग का प्रोग खेल टीक है तो फिम लोग प्रोग करेंगे तो जींग करेंग कर जाएगा खाना और वह खाना सब्सक्रा घ्याय को तो हम हैंमर का घंडल के बाद का जो मिटल पार्ट होता है उसको हम कर सकते हैं तो इसको प्रमेशन कर सकते हैं चोगे चुशर किंट्र अगर्ण सकते हैं प्रील कर भूर सकते हैं इसे कोईल को कुल डाल दो चाहे वो हैमर का पीछा लपाट डाल दो जो लकडी का बना होता है वो भी कड़ाट नहीं करेगा ठीक है नेक्स ने बटा वोटर एंफोटरिक उकसाइड क्या होते हैं दिमांबर को बहुत इंपोर्टेंट है सिस्टार कर लो इसको इसमें दो यांपल है एक एक जिंक यही दोनों आपका अपका अपसाइड को करते हैं और बेसी करते हैं नेक्स नेम तू इसे को नहीं नहीं कर सकते हैं उसमें आप पोटेशियम और सोडियम लेलो अजो नहीं कर सकते हैं उसमें कोपर और सिलवर लेलो किकी हैं स्क्राइब को हम हमेसे इंप्योर मेटल रखते हैं तो होता है कि निकल निकल के के इसी तो सोन्ट रखते हैंक जो सॉल्ट जो मेटल होता है उसी मेटल का लो इस लाक मोशन करने में में अधर अनुपर अआनिक ऑन्हें आसान ही हो ठीक है निए अपके सामने है परती उच्टू सलफ़ पॉडर और इस पैटूला एंड ही टेडिक घैस इवलबद इन वर्टिंव अधिस्टू ओप रिखरश्च नहीं होगा और गैस सलफ़ अउपके में आपके सामने है परतीष्टू सलफ़ पॉडर पाओर ना इस क्या करते हैं तो प्रशक आयरन को प्रवेट करने के दो तरीकी क्या है तो एक है उनको आइलिंग कर दो ग्रेसिंग कर दो दूसरा उंके इएंक कर दो नारिज कर दो तो जब भी नॉन मेटल औक संग कमाई होता है तो बनता है नॉन मेटल का ओकसाइड और नॉन मेटल की इतने भी अकसाइड होते हैं वह हमेशा एजडिक मिनियुम फ्रोकर थे नेक्स्ट है कि आगे सुर्ण कि यंट केलित कोटे हैं तो uni क्लाने के लिएन की लिए नेक्स क्यूंकि बहुत हैं रिक्टिभूत हीच तो होता है कि जो होता है वह हाई टीट है पर इस रिस्टेंट तो को रोजन यह जल्दी वह को रोड नहीं करता है इस वज़े से वह उसका प्रयोग करते हैं तो पर ठीक है और वह इजली यूज है इस वह इसका यूज आपके सामने आपको बस में चीज़ें नेक्स आप सीन टानीश कोपर वेसल बिद लेवन और टमारें जोस क्यों तो अब यह जब भी हम कॉपर या कॉपर के बरतन में अंदर से बहुत ही काला टेक हो जाता है अगर उसमें निभू या फिर इमली का जूस ढाल देता है तो वह कुछ दिबा करके और hydrogen gas liberate कर देता है जिसके वज़से वह पूरा का पूरा पीटा उस पर जो लेयर होती है कॉपर की वह एक लेयर पूरी निकल जाते उसमें से अब लेयर जो नहीं लेयर आएगी वह चंकेगी चंकेगी तो हमें लगता है कि हमने उसको साफ कर दिया जबकि ऐसा नहीं ह आपको याद रखना है ठीक है में अब याद करो सेंपल है इदम इजी है आपको यहां में आएगा चेप देना ठीक है नेक्स्ट है आपके सामने विटा अब देख लो हाँ वाइक कॉपर होता है यानि कि किसी तीनों में से किसी तरह के पानी से रियक्ट नहीं करता है ठीक है जबकि आयरन इस्टेम के संग रियक्ट करता है अब सुचों कि आयरन के अगरन के बनाएंगे तो जो ही पानी गरम में करके वह आएरन का अक्साइड बना देगा जो कि कुछ दिन में वह दिस्ट्रॉय होके और काम कतम हो जाएगा इसलिए हम लोग कोपर के टैंक का प्रोग करते हैं जब दिन सोलर वाटर के प्रोग करते हैं ठीक है ये था थे चैप्टर थी जो हो गया है है अभी समात अब हम दों बात करेंगे चैप्टर फोर करेंगे अब चैप्टर फोर कारवान कंपाउंड की ठीक है तो इसलिए ध्यांस देखो देखो कारवन का वालेंसी चार होती है देखे लो और अब इनकी आपस में इसलिए कारवन के संग बंड इसलिए कारवन के संग मिक्स कर गया तो यह यहां पो दो और को दो और चार चराठ हो गय और इस यूई है और यह पर संपल सकते हैं कई जगा इंप्सक्राइब सुप्र करें एक जो एक जो मॉलीन बनता है ना इक करावन की तरह कि ना पुरा लग रहा है कि राजा का मोगट है इसके ग्वह घुटो लेकिन इसका क्राउंशेप बनता है और आठ अच्छ के एडू होते हैं तब जाके इक इसके के एक और एक बनाता है नॉर्मल नहीं है यह वह बहुत कातर नाक होता है इक है आपका आइसो पेंटेन और यह आपका नियो पेंटेन टीक है यह तीन इस्ट्रक्चर हम बना सकते हैं नेक्स टेविटा वोट टू प्रोपर्टिव कार्वन विच लेट टू हुज नंबर अफ कार्वन कंपाउंट वी सियर्स दो प्रोपर्टी यह एक है कार्वन को आपस में जोड़ सकता है यह तो नों के वज़े से बहुत लॉंग लॉंग चैन और हुज करवन का मौन के चैन बनते हैं ठीक है नेक्स्ट विटा वाट विल्ट फॉर्मला इलेक्ट्रोंट इस्ट्रों पेंटन यहां पेंटन यानिकि एक दो तीन चार पां पारवन की जो बनते हैं उसमें आपके चार चारी बनेंगे एक डो तीन चार उससे अधिक नहीं थियासे कोशन आहिंगे के लिए कोशन आएमंग को तो को इस टेक्ट्रों में रखना और नेमिंग नेमिंगत neighborhood प्र्टेंट है नॉर्मल नेमिंग अगर नहीं भी याद रखोगे तो कोई दिकत नहीं है पर आई पीस यादा रहना चलत देख लो कैसा इसका फॉर्मेशन आपके विटेव कि जो भी किटोन गूरूप होता है वह हमेसा बीच में जोड़ता है क्यों कि इसके पास दो साइड में ब्रांच खुले होते हैं जोड़ने के लिए जब कि दूसरे जितने भी होता है अल्दिहाइड, अल्कोहल, कार्वोक्स लेग इनका बस एक ही ब्रांच खुला होता है यहां पर यहां पर कुछ दिर में उसको शिफ्ट करके बीच में डाल देंगे तो यह एक-दो यह विदें ब्रोम होई थे जासा क्यों होता है क्य compliant है सबसे पहले इतनोल कोंट होता है इتي अथेंट होई होता है लेकिन जब हम इस ट्रॉंग का प्रयोग करते हैं तो हम डायट कर सकते हैं इसलिए इस लिए अपके सामने तो इसे प्रयोग करते हैं अब हमने एक एक एजमपल में हमारे धुदियो ने आपर शोर्ट में देच सकते हैं एक एजमपल भी दिया मोगों और लांग में आप एक वीडियो है आश्याइट लिंग का एसे इसलिए इसलिंग करते हैं न कि जूल जाता है वह यज़ू फ्लेम से सीधा ब्लू हो जाता है और है तो उसमें Oxygen की जवरति इसलिए परती है ताकी जो जो ऑन्सट्रार हाईड्रोकर्मन है क्या हो जाए सच्च्छिरे हो जाए और पूरा पुरा प्रियों आप करते हैं और फिर तरह कर सकते हैं घैस विल्टिंग के लिए कर सकते हैं कटर मशीन के कैसे और एल्कोहल को तो है sodium bicarbonate test ठीक है अगर हम sodium test करें ठीक है तो होगा क्या कि एक डाल दें तो इफर्वेसेंस के साथ क्या होगा इवलूशन होगा co2 का जो करेगा कि यह है कार्बॉक्सलिक ऐसे ठीक है जबकि एल्कोहल के संग यह रेक्शन नहीं करेगा ठीक है इस वज़े से हम sodium bicarbonate test वहां पर कर सकते हैं ओके नेक्स बटा कर सकते हो यार एक एल्कोहल में आप डलो कोई अशर नहीं होगा और ब्लू लिटमस आपका रिड हो जाएगा तो ऑक्सिडाइजिंग एजेंट वह एजेंट होता है जो अक्सिडाइजिंग एजेंट वाले उक्सिडाइजिंग एजेंट वाले और दूसरा है पर मेंगनेट के नहीं को दिखना हड वतर करता है टव सब्सक्राइज आपके आति व leftover को कि लिटएज़न सबींगत वार्ड तो जब्ल्ड bisa Chinga यह जो आपने शो फोन कर लेता है है तो यह जो मेशन होता है वो ले के बाहर आ आपके पड़ती है जिस लिए इस तरह की आपशक्ता महां पर पड़ती है ठीक है लिए इस फेल बाटा है C2H6 इसमें बिटा आपका दो 7 covalent bond बनेंगा इसके बीच में नाइस है बुटे नाओन है 4 carbon compound with a functional group 3 number बिटा क्योंकि बुटे नाओन में ओया नहीं है तो ketone बनेगा simple next है वाल cooking if the bottom of the vessel is getting blackened on the outside it means that क्या मतलब है बाई वह फ्यूल है वो completely burn नहीं कर रहा है ठीक है simple ठीक है बिटा चलो next है next है एक्सटेटा explain the nature of coilent bond using the bond formation CS3Cl यानि आप देख लो CS3Cl में 3 hydrogen bonding में एक chlorine की bonding है यानि कि इसमें आप देख लो बिटा की 4 coilent bonding की formation इसमें हो रही है simple ठीक है next है बिटा इसी को बस show करना है आपको paper में रॉड दर इलेक्ट्रों डॉट स्ट्रक्ट्चर ऑफ इत्वन गासीड hydrogen sulfide propanone or fluorine अप देख लो बिट्रा लाइन से इत्वन केस्ट यह hydrogen sulfide है यह प्रोपनोन है ठीक है और यह फ्लोरीन है ठीक है सिंपल ज्याद आप नहीं करना है अब देख लो जाकर वहां पर ट्राइक करना जब अब सब्सक्राइब और यह एक ऐसा फैमिली है जिस फैमिली के अंदर हम सेम फंक्शनल ग्रूप वालोगों को जिसकी प्रोपटी सेम होती है और जिनके बीच में क्यों सिर्फ टॉट होता है उसको एक साथ रखते हैं ठीक है और इस पूरे ग्रूप को भी बोलते हैं हम लोग होमोलागा सिरीज जैसे कि अल्कोहल के अलग सिरेज बनेगा अलग सिरेंगा कर्बंग्यइग का अलå कर्बैक्तारी सेम होथी बदो diver ढंशत पर क्येंफ ने डेक्ती है तो इनके 3 पॉइंट है melting point लिटमस और ना-s-c-o-3 से रियक्शन देखो इतनौल होता है उसका melting points 156 Kelvin होता है ठीक है और इतनौल के सिट का होता है 290 Kelvin और लिटमस से बात करो तो इतनौल को ये देता है पर ये ये ब्रिस्क इफर्वेसंस देता है और co2 gas निकालता है जिससे हम चेक कर सकते हैं कि नहीं है तो ये इसके उपर हम बता सकते हैं कि जो इतनौल है वह इतनौल के से कैसे अलागा है ठीक है गेंनेन दूसरे स्वल्मर हम ऑस करें दो भी ऐसा होगा तो पैट कि जो होता है ऑरके जो हम बात करते हैं कि यानि कि जब हम बात करते हैं अदर जैसे लोगो गोलेंगी तो इतनॉल में में क्या होता है और नहीं आपका नहीं आपका वाटर लवर करेगा उसको नहीं दो करेगा इस configured को शोटका करेगा इस वाब दो नहीं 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 हो सकता है तो आप ऐसे वहां पर मेंशन कर सकते हो बकायदे वहां पर लिखा के बना के आप दिखा सकते हो क्योंकि इनके अंदर वह बहुत ज्यादा इमाउंट में इनर्जी होती है जब भी हम इनको बहुत वास्ट में हमको क्या करते हैं इस वजह से क्लिंजिंग और गभी हम और यह समय होते हैं और कंटेक्ट में आथा है तो क्युब संद निकलता है और थोड़ा भी सफाय नहीं करता है यहां साबुन खतम हो जाता है पर सफाय भी नहीं होती है बैटा आपके सामने वाट वाट चेंज विल यूँ आपके अपसे होट इसा होता है जो सोप रेट विल्फल आलकालाइब Vincent और टॉर रेट बिल्फल ब्लू कर लेता है जब ऐसा कर देता है इसका मज़ना हम कह सकते हैं कि जो सोप है वह बिल्कुल alkaline nature का है ठीक है इसलिए यह सब जितने भी साबन होते हैं वह alkaline nature के होते है next है what is hydrogenation और इसके industrial application के है तो hydrogenation क्या होता है जब भी हम unsaturated hydrocarum hydrogen addition करते हैं याइड करते हैं तो हम उसे बोलते है hydrogenation ठीक है और किसके presence में तो palladium and nickel catalyst होते हैं के presence में हम लोग करते हैं अब होता क्या है कि जब भी hydrogen add करते है इसको हम लोग बोलते हैं reduction क्योंकि पता है न कि addition of hydrogen equal reduction यादि कि इसको reduction में हम लोग बोल सकते हैं अब क्या यूज़ा है तो इंडस्ट्री ना यहीं से वनस्पती घी यह जो डालडा घी होता है वह इसी तरीके से बना जाता इंडस्ट्री में इस वज़से इंडस्ट्रील परपर्ष लिए बहुत ज़्यादा नहीं है ठीक है तो यह से इंडस्ट्री में बटर और कुकिंग वाल में क्या डिफरेंस आप दे सकते हो तो जो बटर कुकिंग और होता है वह उसमें एक्स्ट्रा इसा न सुपकिंग क्या हाता है तो भाईया इसको बंदाते दिखाना पड़ेगा इस में आप देख सकते हो यहाँ पे आगे आयना किसका हो है söyleyeयना जो यहाँ पर पिछो फड civर है उसको बोलते है था यह तो क्रों करता है और ऑच जाता है इसी को एक्स्पन करना है कि मेसल का फॉर्मेशन करना है बताना है वाटर फिलिक हाट वाटर फोबी कि क्योंकि जब पांच नमर पूछेगा तो बकायदे हर एक चीज मेंशन करना पड़ेगा स्टेप वाटर बकायदे उसको पांच नमर का मतलब कि एक जड़ेट पन्ने में उसको लिखना पड़ेगा ठीक है बहर एक चीज कोई भी चीज मिस ना ओके चला तो ऐसे कि कावं कमान भी हो गया हम लोग का समाप्त अब हम बात करेंगा नेक्स चेप्टर की जिसका नाम है अ कि मल्टिसुलर और शाल अगर्ने वाटा उसमें यहां उसमें डिफूजन प्रॉसेर क्यों ने चीज सकते हैं तो सीन है कि जितने मृटिसुलर है उनमें बहुत सारे उन्हें होते हैं और डिफूजीन प्रॉसेस काफी सलो प्रॉसेस है इस प्रॉसेस सब मढ़ जाएंगे इस वज़ा से उत्य इस वज़ा से उमांत नाइस के लिए बिलकुल सही प्रॉसेस नहीं है सांस लेने की लिए क्योंकि इनके हर एक सेल्स को सेल्स तक और पर चाने में पुरा साल दू साल दस साल विससा लग जाए वहागा जाएगा ततुक भी पहुचेगा नहीं तो दत्त पचले लेगा आदा आदमी काम खतम क्रिया कलाफ हो गया उनका इसलिए मल्टिस्लूर और जनम के लिए बिटा डिफूजन प्रोसेस बिल्कुल सही नहीं है तो यह किवल में काम करता है जिसके अंदर किवल एक सेल हो अब यह एक सेल होगा तो पर लिमिटेड है एक सेल है अब एक सेल में यह प्रोसेस काम कर सकता है पर मल्टिस्लूर में प्रोसेस काम बिल्कुल भी नहीं करेगा ठीक है नेक्स्ट है वाट करेड़ वी यूस तूर सम्थिंग एलाइव यह कोई भी चीज जिन्दा है कैसे पता कर सकते हैं तो उसके लिए क्या है हम उसके हाट बीट अगर वह मटिस्लूर है तो हम उसका हाट बीट चेक करते हैं वह जगह से नहीं गूम सकता दोड़ सकता बाग सकता या इसली सही हो सकता यह देखने में हमको विमार कर लगता है तो हम कह सकते हैं वह ज़िवीध है कि नहीं है और वह हिलती-दूलती रही उसके बॉड़ी गरम रही उसके अंदर बलड़ फ्लो होता रहा तो हम ऐसा मानें कि वह चीज जिन्दा है ठीक है वैसे भी हर एक चीज के एक फिक्स समय होता है इस समय तक के बाद वह चीज़ों को मनना अवश्यक हो जाता है ताकि हमारे नेचर को बैलेंस करना होता है नेक्स्ट है उसके बाद और और उसके बाद ऑक्सिज़ों करते हैं वह यूज करते हैं ठीक है हेट्रोटोपिक तो खाना जिज करते हैं सीयो टू भी मिनरल्स भी और ऑक्सिज़ों करते हैं तो इस सब प्रियोग वाली बात है सुबह खाओ सामको जाओ फिर सुबह खाओ खाते जाओ याते जाओ जाते जाओ पेट साफ रखो एक तो इस चीन उसके बाद सरीर में सारे तत्वा लगें ताकि आपके बाड़ी में ग्रोथ हो तब ही तक आप जिन्दा रहो ठीक है जो भी खाना स्वाम मना है अज जो खाना दो से बेडिपरेंट करें है अट्रोपी जांपल प्लांट और हैंपल इनिमल्स सिंपल ठीक है चो नेक्स पिटा आपके सामने वेर ड़स दप्लांट गेट इच और रो मेटल फो फोटो अनि प्लांट फोटो शेंसे के लिए रो म पानी ले लेगा और मिनरल भी लेगा और फोटो से बेसे स्टार्ट कर देगा वाकि संदलाइट तो चाहिए ही चाहिए उसके में तो कुछ होने माला है नहीं नेक्स है रोल अफ ऐसे डिना हो इस्टमक क्या रोल है तो इसको बोलते है गैस्ट्रिजों और इसके टोटल पा करता है निकि पांच फंक्शन हैं बहुत सर करता है दूसरा प्रों इन्ट इनको और यह चोड़ा धया ली क्रिक्रम कर देता है जो प्रोटीन होता है यह कुछ से अपर और nесто और नोसकी या और इनका काम होता है कि जैसे कि यह खाने को करते हैं ताकि पेपसिन उसके उपर वर्क कर सके है उसके खाने के अंदर जितने माइक्रोणियम होते हमको मार देते हैं ठीक है ताकि अंदर इंफेक्शन ना हो और इस टॉपज आप एक्सलियरिम माईलेज यानि कि जो हमारे जिसे सलाइबा में से जो भी हमालेज होता है उसको काम करना से क्या करते हैं रोब रेते हैं ठीक है यह चार पांच इनके फुनक्टाइन का क्या है ठीक है। पिटा नेक्स्ट है विए इसमों इंटेस्टेइन विटा लगे होते हैं विलाई तीक है विलाय यहने की फिंगर-like projection जो आपके प्रोटीन केलसम विटामिन फॉस्पूरस सब कुछ उसमें खीच के और ब्लड में क्या रहता है और फिर ब्लड में से हमारे बॉड़ी के कौने कोले में क्या हो जाता है यानिकि अब सब्सक्राइब आपके सामने और यहां परसेंट से कम और यहां पर से कम वहला है और से कम वहला है अपरसेंट ज्यादा ही होगा है नाइस बेटा, what are different ways in which glucose is oxidized to form energy in various तो बाई याद दो तरफ इस होता है, एक होता है, एक होता है, नोन एरोबिक, रस्पिरेशन होता है और अरोबिक में क्या होता है, जो हम जन्रली हम सब यूज करते हैं, वो एरोबिक यूज करते हैं, जितने भी हूमन होता है जिसमें जब खाना खाता है, तो उस समय energy produce होता है, जो ADP होता है, और खाने के 2-3 घंटे बाद जो energy produce, उसको ATP कहता है, ADP मतलब होता है, एडुसीन डाइफोसफेर और ATP के मतलब एडुसीन ट्राइफोसफेर, ठीक है, ADP instead energy होता है, और ATP long term energy होता है नेक्स्ट आपका anaerobic respiration, तो anaerobic दो तरकस हो गया, एक हो गया fermentation, एक हो गया muscles, lactic acid fermentation, ठीक है इसमें क्या होता है, ferment anaerobic में क्या होता है कि glucose convert होता है, alcohol में, जहां पर हम सराब और आपका formation करता है ठीक है, और anaerobic में जो lactic acid होता है, जैसे बहुत साथ खिलाडी होता है, तो दोड़ते, फांते, खेलते क्या होता है, कि उनके क्या करता है, पैरों में बेटा खिचावा जाता है, acid का formation हो लगता है, तो उसको बोलते हम लोग कि acid का formation हो रहा है, लाक्टिक acid हो रहा है, ठीक ह हो गया, अज जामने के बल्ला है, कि उसमें कुछ हो रहा है, ठीक है, दर्द सा हो रहा है, अलग किसेंगा दर्द हो रहा है, उसको lactic acid formation कहते हैं, नेक्स्ट बेटा, how oxygen carbon dioxide transport in human beings, तो कैसे transport होता है, तो जो भी oxygen carbon dioxide होता है, oxygen होता है, ठीक है, जिसको हम लोग oxy hemoglobin बोलते है, 97 यह 7% वहीं से होता है, और 3% plasma से होता है, यह 100% oxygen, और carbon dioxide कैसे निकलता है बाहर, तो वह होता है, 5-7% plasma से, 70% आपका sodium carbonate plasma से, उस पर 30% combined with hemoglobin, जिसको बलते है, कार्भी hemoglobin बोलते है, ठीक है, यानि कि कई सारे form में CO2 हमारे body से बाहर निकलने की कोशिश करता है, और कर भी ल human beings to maximize the area of exchange for gases, ठीक बाटा, तो होता ही हुए कि हमारे lungs में बहुत सारे parts होता है, ठीक है, जिसमें bronchiols हो गए, bronchi हो गए, आपके क्या करते हैं, उसको बाटा, alveoli हो गए, बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, और जो total area होता है, 80 meter square, यानि 80 meter square होता है, इतना जगा के area, इतना 80 meter square का, और इतने जगा पे अराम से जो oxygen आता है, अनि air आता है, वो सक करता है, फिर air बाहर निकाल देता है, ठीक है, यह process है, और यह बिलकुल tree की तरह होता है, जैसे हमारे बाहर पेड़ों होता है, वैसे tree की तरह हमारे lungs में होता है, उस दुआपर tree में पतिया लगे होते ह जहां से gases की exchanging होते है, ठीक है, ठीक है, next step, what are the components of the transport system human beings, or what are the functions of this component, तो transport system में कौन कौन से है component, तो एक है आपका, एक है आपका blood vascular system और lymphatic system, ठीक है, blood में होते है, blood आ गया, इसमें hot आ गया, blood plasma आ गया, ठीक है, blood plasma आ गया, तो यह सब आ गया, और blood plasma में भी, आपके red blood cell, white blood cell blood platelets, blood vessels, arteries veins, capillaries, तो इस सारे के सारे जो चीज़े होते हैं, यह सब help करते हैं, ठीक है, जहां पर heart body को pump करता है, blood सब कुछ carry करता है, जिसमें आपका RBC, WBC platelets हो गया, blood plasma के अंदर nutrients, vitamins, excretory, hormones, materials, सब कुछ उसके अंदर होता है, hemoglobin, सब कुछ उसके अंदर है, antibody सब उसके अं immunity system को balance करना, और platelets काम होता है, जानते ही है, कि इसी से सब कुछ carry होता है, नहीं होता है, तो carry कैसे होगा, ठीक है, next, lymph body system, बिल्कुल blood की तरह होता है, इसमें lymph, lymph vessels, lymph nodes होता है, ठीक है, इसमें सबसे main होता है, WBC का formation होता है, और यह सबसे important है, body को यह, body को external agent होते हैं, जो aliens हो होता है, उनसे क्या करता है, body को protect करता है, ठीक है, next है, why is it necessary to separate oxygenated and deoxygenated blood in mammals and birds, यानि कि दोनों को अलग करने क्या हो सकता है, तो अगर दोनों को अलग इसलिए करता है, ठीक है, आर warm blood होता है, जिनको हमेशा energy maintain करना पड़ता है, body के temperature क्या क्या करना है, maintain करना पड़ता है, energy ठीक है, इसलिए उनको high energy क्या उसर तक पड़ती है, और अगर उनके warm, उनके जो oxygenated, अलग अलग नहीं रहे है, तो वो हमेशा अपने अंदर कम energy feel करेंगे, क्योंकि deoxygenated blood energy क्या करता है, घटा देता है, और आप हमेशा थका-थका मैसूश करते हैं, तो भई, तब तो फिर पड़ी नहीं पाएंगे, और इसलिए रिंग रिंग के चलेंगे, फिर कोई भी खा जाएगा उनको, ठीक है, तो यह सहिंग है, नेक्स्ट है, what are the components of transport system in hylonal plant, तो hylonal plant में transport system कैसे होता है, तो वो होता है, जाईलम औ फ्लोयम से है, ठीक है, जाईलम के दो पार्ट है, जाई भेशता है, plant में अंदर, और फ्लोयम के करता है, जो भी food बनाता है, plant उसको पूरे body में distribute कर देता है, ठीक है, नेक्स्ट बढ़कर है, how are water minerals transported in plant, यानि जो water minerals होते है, plant में कैसे transport होता है, तो वही जाईलम औ फ्लोयम के पार्ट में transport होता है, बकायदे steps wise है, process ठीक है, तो इसको प्रोस्ट बोलते हैं, ट्रांस लोगेशन, नेसे बटाइब डिसका फ्लोयम और यहां पर मेंटेन है, बहुत ज़्यादा कुछ डीटेल दे दिया है, ठीक है, इससे फोकुस्ट नहीं करना है, यह ग्लोमेलर्लस है, यह वोमन कैप्सूल है, यह ट्यूबल है, यह ट् यहां से फ्यूबलड आपस में फिर से अपने जगह पे चले जाता है, यह ट्यूबलड पूरा नेफ्रान का कॉंसेप्ट, फिर आपको क्या करना है, इन सब के स्पेस्पिक बारें बताना है, भी डिसक्राइब करना है, चार पांच नंबर में आएगा, ठीक है, ध्यान दे के लिए तो फोटो से निकलता है, हमारे लिए यूसफुल है, पर प्लांट के लिए कोई काम का नहीं है, उसके बाद क्या है, उसके बाद आपका जाइलम वेसल, निकल जाते हैं, उसके बाद निकलते हैं, उसके बाद निकलते हैं, यह सब प्लांट के क्या होता है, यानि कि जो बॉडी के अंदर जो ग्लैंड निकालती है और उससे हमारा पूरा का पूरा जो इस्टम होता है ठीग है और जैसे बॉडी को पर चलता है कि यह एक्स्टा इन हो गया तो चलो इसको इसको दिशन कोगता तो यह सब मेंटेनस काम है थीक है तो इसलिए यह एडिये मतलब होता है antidiuretic hormone होता है ंधियूरेटिक करता है जिसको हम लोग करता है इसलिए जयासे augen kavy n आज़ए वहां थे pra फॉर एक्सक्राइशन जैलन अपना रिस्पॉंसिवल फॉर ट्रांस्पॉर्टन अप वाटर तो ऑ्ट्रोपिक मोड नुट्रिशन किस में होता है बैटा और अब देवो सब कुछ होता है अब ब्रेकडाउन अफ पारविट तो गीप करोनेक्स है वाटर एंग ट्रांस्पॉ फूल को करना में सलेव क्या रहो हु़ह है तो सलाइवा में निकलता है था है अया कर देता है और नैक्सराइक सब को और सब्सक्राइब फोर तो आपका देचन है कि वह यूटिशना कि वैपॉसें सब्सक्राइब यहां पर चार्ट नहीं अरॉबिक नहीं चाहिए इसमें नई होता है इसमें होता है इसमें होता है इसमें इंप्रोबीड ये ने इंडर्वर सियो 2 और एथाय अल्कोछल और एलक्रिक आशिक निकलता है इसमें अनर्जी सब्ज़़धा निकलती है 3080 निकलती है 2080 ठीक है यह सिंबल तो जो इस्ट होता है वो भी अनरोबिक मोड का रेस्परेशन करता है तो उसको ऐसे कियाता है कि लगबग 80 मीटर स्क्वाइर का एरिया कवर करें जिसके वजह से बहुत ज्यादा है मोंट उसके अंदर से जो गैसे भरे होते हैं जिसको यूज करके हम लोग बॉड़ी क्या ऑपरेटिंग सिस्टम चलता है ठीक है नेक्स्ट वट उसके बॉड़ी तो अगर बॉड़ी हम अनेमिय नर्ड की विमारी हो जाएगी और हमें हमेशा कमजोरी महसूस होगा नेक्स त electrics circulation क्या होता है इक होता है इक सिस्टमी शरकुलीशन को बोलते हैं लोग जिस जहां से हर्ट से बॉड़ी और बॉड़ी से हमें जाता है और एक हूता है Diam से लन्ग्स और लंग्स घृट में आता है ठीक है यह जी हमें जिसमें पूस्ट पूछता है प्रस्पोई प्रस्टर बटान चैंस ङला और अल्वीाली और 걸ेके बीच में नेफरोन इसके लिए नहीं होता है इनके वहल थिक होता है इन इसमें निकलता है और इसमें किडिनी का जो डस्ट पार्टिकल्स है वह नेफरोन से पास होके इलिटर में चला जाता है और अशीन के लिए और नेफरोन होता है बेसीग फिल्टर के लिए और एसे करके आपका लाइफ प्रोसेस क्या भी हो जाता है आप अब हम आदेखेंगे नेस्स बात करते हैं इसमें उत बीइडियेट एक्शन में और फ्रेक्शन किडियाए फिर्वत बीटिया है अन्न ऐसे और walking इस दो व्योटेशन घ्टाइ रहती हो रहता है रागता यहाई डिळित लेकिन walking कीया है वह व्यटेशन और न्या तो इसको बोलते हैं है जो बोलते हैं आपका नियुरो ट्रांसमीटर लिकुड बोलता है ठीक है उस चैनिस में जो गैप होता है उसमें लिकुड भरा होता है जो उस सानेश को यानि कि दो नियुरोंस को दोनों को आपस में अटजाश करनें में काफी हक खरता है ठीक है बटा तो यह यह जो गैप है उस ये जो मुल्त साइश का नाया देते हैं और उसमें जो ठीक्राहर बलता है बटां ट्रांसमीटर लिकुड पतर भी नएक से तरह बनें स्मेहल ऑफयन अग्रवट्थी अग्रवथी की महक होते हैं कैसे डिट्ट करता है तो तो इन पेरा कि जो अग्रवथी की सुगंद होती है ठीक है वह उड्टोरी सेटर के माध्यम से हमारे इंदर जाती है नोच से और फिर जो और सामल तो सलल तो निए डिक़ैनल को इलेक्टरिक के इमपॉसे हमारे ह्ऐ़पोथरमस को जाता है और वो अगरिभथी के быстр Change के चाप्र यानि हम बात करें तो reflex action में brain का कुछ खास रोल नहीं है ठीक है इसमें केवाद spinal cord का ही रोल है ठीक है क्योंकि यह सब काम बहुत fast करना होता है अगर तुम सोचोगे तो कुल बहुत दिक्कत हो जाएगी इस वज़े से इस पाइनल रिफ्लेक्स एक्शन में सब्ज़ेता पर्युग बिटा किसका होता है हमारा spinal cord को उसको spinal cord spinal reflexes भी क्या सकते है ठीक है brain का उतना कुछ खास इसके अंदर उप्यूग नहीं है ठीक है लेकिन जो भी brain कर उपर उपर बोलते हम लो Cerebral Reflexes, क्या बोलते हैं उसको? Cerebral Reflexes, जिसमें आपका आँखों का बंद करना, उसके बड़ा की सलाइवा का आना है, यह सब Cerebral Reflexes है, क्योंकि यह दिमाग के तो नजदिक है ना, तो इस वज़े से यह सब Reflexes हमारा brain करता है, ठीक है? और वह हार्मोन हमारे plant के अंदर बहुत ही इसली तरीके से प्रोडूस होते हैं, जैसे oxygen हो गया, जिब्रेलीन हो गया, cytokine हो गया, और इनका specific use भी है, क्यों? क्योंकि भगया, plant में कोई भी circulatory system नहीं है, तो plant अपना पूरा security system यह सब oxygen के मादम से करता है, यह हार्मोन के मादम से करता है, ठीक है, how is moment of plant different from moment of shoot towards light, यानि कि यह कैसे है, तो, जिस sensitive plant है light से, तो क्या सी में है, तो इसमें क्या होता है, जिदर stiffness होता है, जिदर move करता है shoot, और growth होता है, moment काफी slow होता है, लेकिन, जो sensitive plant होता है, उनका moment non-daction होता है, जैसे बिटा, some floor की बात कर लो, इनका moment non- भी fix नहीं है, एक है, growth does not take less, और growth नहीं होता है, नहीं होता है, जैसे, moments are fast, moments काफी fast होता है, ओक है, जैसे बिटा, giving example, a plant is promote growth, growth click on हो दो तो, जैसे है, जैसे बिटा, how do oxygen promote the growth, the trends around the support, तो, when the tip of the trend touches the support, the oxygen present on a tip, moves to the side of the tip which is away from the support, तो दूटा होता ही हुआ कि जब भी कोई टेंडरेल के पास कोई support आता है तो जो oxygen होता है वो दूसरे side shift हो जाती है जो हट हट कियो साइट जिसके वज़ा से जिदा के side आपका कहता है आपका oxygen ज्यादा होता है वो fast grow करता है इस वज़े से support किसम बहुत जल्दी आ जाता है तो आप experiment आप वहां पर शोग कर सकते हो कोई issue नहीं है जिसमें आप दिखा सकते हो कि पानी की तलाश में रूट कहां कहां बटकना लगता है आप उसे दिखा सकते हो टो केमितल कोडिशन कैसे होता है तो अंगया हर्मों में भी होते हैं इसको हम इंड्राइन में डिवाइड कर देटें ठीक है ओर यह सारे के सारे वो को help करते रहते हैं यानि कि animals को help करते रहते हैं समय साइसर पताते रहते हैं कि हाँ भाई क्या सीन चल रहा है ठीक है और क्या-क्या बोडी में growth करवानी है वो भी सब time to time information चलते रहता है क्या में ड़िमारते में से और अगर इसकी कमी हुई बोडी में तो गटर नाम की विमारी हो सकती है जो कि बहुत मज़ा नहीं देगा बहुत भद्धे से लगोगे ठीक है बुरा लगे होगे अज़ा प्लेट आप लोग का यो शोव पानी खराब हो जाए ठीक है तो आप लोग थायोशन वाला काम मत करन कि अधर नमक आयोडीन वाला ही खाना ठीक है लैक्त हाव डाज और बडी इस पॉंड गड्र में हर्मोन लगता है श्क्राइज को टेज जाता है और जो जब भी में सब कुछ स्ट्राइज क्राइज लागता है और हमारी बोड़ी बहुत ब्गत हों लगती है ठीक है और जो सब कुछ समय के लिए होता है और हमारा एक्षन है रिफ्लेक्स है वह बहुत ही फास्ट हुजाता है इसलिए हम तुरंत एकदम इंस्टेंट रिस्पॉंस इसके उपर किसी सिट्योशन के लिए करता है यह होता है कि जब भी पेशन्स के अंदर प्रॉपर अमांट में नहीं होता है तो ब्लड लेवल सफिशेंटली इदर उदर खटता बड़ता रहता है जिसके वज़े से हम इंसुलिन की इंजक्शन प्रवाइड करते हैं जितने भी पेशन्स होते हैं ताकि उनका जो बोडी का the following is plant hormone cytokine the gap between two the brain responsible for all of this and what is the function of the body to carry all the information from the outer surrounding to the brain okay simple now let's see us draw the structure of a neuron प्लांट में बहुत सारे हार्मों मौझूद होता है जो कि बहुत सारे हार्मों मौझूद होता है तो लाइट के बेंडिंग हो जाती है इसलिए उनको हम लोग फोटो ट्रॉपिंग वाले प्लांट कहा सकता है इनमें रूट और शूट का सिस्टम होता है ठीक है जो जो इस फानल कोड इंजरी तो जब भी इंजरी होता है तो दो सेंट्रल नर्वर्स सिस्टम होता है न वहां का जो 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 इस पानल इंचरी वह अपना कंट्रोल खतम कर रहें ठीक है। जो स्पाइनल रेफ्लेक्सिन उनका एकांट्रोल खतर की फोरेंगे लिए बहुत ही गंबर करने में भी हाल्थ गंविर हो जाएगा आप How does september basis on farmland to be chemical coordination 8 सब्लाइशन का होता है एक सि्स्टेमेंट कर दो फॉर्सर बालेंस होता है धुक्छार होता है जो प्लाइनत के हार्मोंश को कंट्रोल करता है कि वे कौन सा प्लाइंट किस समय में प्रोआइद करवाना यह वगक RAW अंदर प्लांट जितने भी और वियम है वह सारे सारे डावर्स नेचर में मड़ने लग अलग सिस्टम है अब सबके लिए अगर कंट्रोल कोर्डिशन स्मीं हो जाएगा तो पुरा बवाल हो जाएगा अब समने लें और बाकी आगे का समझी सकते हो ठीक है तो इस वज़े से यह समस् वज़े हैं तो वलंटरी और रिफलेक्ट कैसे है और सुच समस्क्राइब करते हैं और क्या इससे बड़ी क्या डिफरेंस हो सकती है तो आप इसे अराम से इसली सकते हो कम से तीन आपको महाँ पर मेंचन करने ही करना है ठीक है कम से कम तीन आपको डिफरेंस चाहे प्रोपर्टी आपको लिखनी पड़ेगी उससे आप पच्छ नहीं सकते हैं ऐसे करके आपका कंट्रॉन कोडिशन वी रहता है समाप्त तो थे दमद्व आगे हैं हाउ टू और यम डिपोडुस में उसमें देख लाते हैं वाट इस दे इंपोर्टेंस ओफ डिन कोपिं लिए किस का लड़का है तो इस वजह से DNA copying एक important phenomena है पता करने के लिए कि कौन किस का offspring है और कितना variation हो रहा है ठीक है नई से बटा वाइज variation beneficial to be specific but not necessary for the individual जितने भी variation होता है ना वो individual तोर पे अच्छे नहीं होता है पर condition variation तोर पे अच्य होते हैं क्योंकि अ बहुत सारे variation होते हैं वह बहुत सारे important and beneficial species to the species but not necessary for the individual individual नहीं कह सकते पर species तरह पर important है next आपटा हम बात करते है how does binary फीजन differ from multiple फीजन binary फीजन multiple से कैसे अलग है तो जो binary होता है एक-दो डिवाण होता है लेकिन multiple एक से बहुत सारे डिवाण होता है इसलिए बाइनरी फीजन, मल्टिपल से अलग है, सब पस बाइजम पचलता है, नाम से पर चलता है, हल्की होने के वज़े से यह हवा और पानी के संग एक जग़ से क्या कर सकते हैं इसलिए काफी बेनेफिट होता है रहने कि तो अच्छा लगता है कि मल्टिसुलर के नहीं बहुत सारे सेल्स होते हैं और हर एक सेल्स को वापस रिजनरेट करना इतना भी आसान नहीं है ठीक है इसलिए यह फिल हो जाता है यह नहीं मैं देटा कि कुछ प्लांट हैं जो सिट नहीं देता है कुछ प्लांट जो आखरी धरचे हुह में है इसलिए खराब हो गयी है और कुछ बहुत स्लोगरोथ कर रहा है इन सब चीज को मेक अप करने के वाटा वेस्ट डेरी प्रपराइशन किया हो सकता हमको पड़ती है ठीक है नेक्स्ट है वाई DNA कोपिंग असे इसलिए पार्ट है इससे होता है कि जब से डिवाइड हो जाता है तो जो सेल के अंदर इंफोर्मेशन से वह ट्रांसफर हो जाता है ठीक है और तो इस क्या होता है कि जो कंप्लीट वैरीएशन्स होते हैं एक पर इसलिए हम वेशचिंण से इसी इस तरी के सो हुता है में फ्रॉमेशन होता है सब्सक्राशन अंतर वर कि उता है एक सरह नव्हीं यह पोरिये साफिय हुए उनिछ परकाने नहीं और पीछ्ण में टिक है टिक है तो यह काम है कि एक एडिशनल मीडियम देता है जिससे इस पॉंप एक जगह सथ जगह कर सकते हैं और प्रोश्टेवल ग्लेंट के क्या है तो वह क्या करता है वह आप क्या में क्या करता है कि करता है कि कब सब्सक्राइब और का और theory कि छया थीजन की तो इस इसक नहीं करता है एक पीजवल और इन्हा त्यार्यम उशट्रोचर लगता है तो उसको तो मेंड़ेंगे यह रखता है ठीक है नेक्स्ट है what are the changes in girls time of puberty तो क्या के changes भाई दिख लो growth of hair under armpits पुबरीजन, darkening of pubic region, high pitch voice, growth and development of breast, darkening of area around nipples और onset of menstrual cycle तो यह कुछ 4-5 point है इंगले से आप 3 point में लिद्धोगे एकजाम में तो कोई इस्यो नहीं है ठीक है नेक्स्ट है कि how does the embryo get nourishment inside the mother body तो जो embryo होता है कैसे nourish होता है तो पेटा होता ही हुआ है कि जो mother body में एक special tissue चुक आते है प्लसेंटा ठीक है नेक्स्ट है इस लिए इस लिए दूसरे नहीं बचा सकता है ठीक है इस लिए दूसरे system तो what's difference मिल में होता है फीम में कैसे हो सकता है एक जबी सब हैं सब नेक्स्ट है अंदर दे अंदर contents तो the answer sorry the answer contents क्या है सेपल ओविल कारपल पॉल्म में होता है बाकी सब तो भाई फीमेल की फ्लावर के अंदर ही पार्ट है ठीक है एंधर में क्यों पॉल्म में होता है कि next विठा आपका कि what are the function performed by the tested human being तो टेस्टेस काम होता है टेस्ट्रस्टरों हामों निकालना जिससे मेल सकेंदर सेक्षोर करें और पहला दूसरा इस इस सब्सक्राइब टिक है नेक्स्ट विल स्वाइब तो इसके उकर होने से वाइब वह करें नहीं होता है तो इस इस वेजियें से ब्लीड हो जाएंगे तो इस किसी को हम लों मेंस्पूरेशन कहते हैं ओके नेक्स्ट है ड्रॉ और लेवल डान लोगनेशन फ्लावर तो फ्लावर देख लो बेटा यह स्टिग्मा पेटल एंथर फिलामेंट स्टाइल सेपल एकसेल ओवियू ओवरी यह सब आपको मेंटेन करना मेंशन करना है वहाँ पर और नाम लिए देना है बिल्कुल सेम आपको नंबर मिल जाएगा ठीक है नेक्स से बीटा वाटर डिफरेंट मेंटर को कंट्रसेप्शन तो कंट्रसेप्शन के अलोलो मेथड है चार है पहला बैरियर मेथड जिसमें कॉंडॉम्स और सर्विकल कैप का यूज किया गया है इसमें पिल्स का परोक करते हैं एक तीसरा अधी इसमें कोपल टि का प्रोक करते हैं यहां वही करते हैं आई सीटी का नेक्स्ट चौथा है सोल्जिकल मैथर्ड इसमें जिसमें जिसे वास्ट डिफरेंस और फैलोपेंट को कट करके और बांद देते हैं इसको नसबंदी भी कहा जाता है ठीक है नेक्स्ट पीटा अगर तो हमारे धर्ती पर जितने भी क्या कहते हैं उनके लाइफस्टाइल मेंचन होगे उनके क्या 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 करते हैं जो नियू बेबी होंगे उनके अंदर बहुत सार वेरियेशन होंगे जिससे एट्मॉस्फेर क्या रहेगा ठीक है नेक्स्ट है तो पहला है पॉपलेशन बढ़ती जा रही है उसको रोकने के लिए तो क्या करते हैं कि दो बच्चों के बीच में एक फिक्स टाइमिंग गैप रहें जिससे कि दोनों बच्चों के पालंद पोश्चान में कोई ज्यादा एफेक्ट ना आवे ठीक है जो कि मि मम का जो हेल्थ हो वह बहुत ही क्रेट हो ठीक है बहु जाया दिकत ना हो मम के ठीक है अब बात करें गोंगए हम लोग है आविटी एनड इवॉस्चैंद में इसे पाथा Spark Carolina है बस हो पर च्रचा करनों में को ठीक है तो पहला सबच्च्चान है चैक्ट तो ने पर रेक्शन जब्ठीवरीछ हें एनिवीजिवर्ट परिफिर्टियोग्य पोपलेशन तो लेडीर अगोना जाओर्वाति है कि अगब रहेवड जो पोपलेशन एकाय विवह द्यूसर फीजिवर्ट हाओर है और इसका मनलब कि यह इसंपल अगर हम लोग बात करें तो इसको कह सकते हो आप एक सकेंड यहां से स्टार्ट करना हम यह यह पगड़ी हो गई तो यहां पर है यह तो यह भी कोई यह कौशन नहीं इस पर बात नहीं करेंगे तो क्रिशन आप में यह इस पर देखते हैं तो क्रिशन आफ बैसे जुटल पर भी स्टार्पूरेशन वाइल दोस दो नॉट है देवरेशन विल नॉट बी अबल तो फाइल सच नॉट कंडिशन होगा तो क्या होगा कि सर्वाइवल बढ़ जाती है ठीक है जैसे तो बात करें हम लोग तो मान चलो कि कोई बैक्टेरिया है जो सोड़ी सल्सिस पर मर जा रहा है तो अगर वो अपन में परिवर्तन करेंगे तो एक समय ऐसा भी आएगा कि स्वाइवल के लिए ठीक है ने कैसे दिखा सकते हो कि जो ट्रेट्स होता है वो डॉमिनेंट है कि रिसेसिव है तो यह मेंडल ने फाउंड किया था अब आम देखा था कि मोनो ढवाईब्री प्रोश करेंद किया और उन्होंने ली कुछ घंज ही देखा और बताया कि जो भी उसको डॉमिनेंट केरता है और जो बी चिप गिया जो ट्रेट्स को बोलते है बुट्व ठीक है तो यह तरीका था मेंदल करने का डॉमिन करने का ठीक है डाइसे मिट्टा हाउट। ईंडिपेंट्टि ली तो उन्होंने जब टैभेड क्रॉक्स का दृष्ट का था कि इसमें फिक्स रिश्यो नहीं है कि कोई फिक्स रेष्यो नहीं है कि इन हेटेड होने का इस वैसे इस लोग कोलते हैं लॉफ इंडिपेंडेंट असौर्टमेंट जहां पर उन्हें रिंकल चना और वह गोल अचना लिया था अब रिंकल मटर लिया सबको रेक्शन करा है और देखा कि यह सिन हो गिया ठीक है एक आजनी की वह ब्लड ग्रूप और उसका डॉटर के ब्लड ग्रूप और इस इंफरमेशन इन देल्यू विच ट्रेट ऑप द्लड ग्रूप और ओ जोविस्त और वाइफ दॉमिनेंट वाई और व्याइट यह कैसे पाचले आज कि कौनसा ग्रूप डूमिनेंट थो नो बि जो ब्लड ग्रूप आ है यह नहीं हो सकता है या तो वो ग्रण्टाइपिकली डबल आ होगा या फिर आ होगा इस वज़े से लड़की का जो जो उसकी बीटी है उसके जो ब्लड ग्रूप है वह भार है ठीक है simplu है फिमेल से टूखो सिंस निकलते हैं एक्स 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 देने वारी है तो अब डिपेंड करता है कि वह कौन सा क्रोमोजम निकलेगा अगर एक्स दूख निकल देगा लडकी होगी तो लडका होगा इसको sex ज्रमाज करते हैं ठीक है ये भी बैटा आपके evolution वाला पार्ट है ये हरिटीर नहीं है और इसके बाद next वैटा why are threats acquired in lifetime of an individual not heritage ठीक है तो ये भी आपको ले सकते हो कि बात है तो acquired traits होते हैं वह traits होते हैं जो ऑगन के lifetime में सिखे जाते हैं और वह इनेटेड नहीं हो सकते हैं क्योंकि वह पास नहीं होते हैं इस वजह से वह किसी इसके अंदर समय सकते हैं वैसा नहीं है कि किसी को अगर swimming करने आता है तो लड़के को भी swimming करना आएगा क्योंकि इसका experiment साइनटिस्तों कर चुके हैं हैं वाइ रफ़ इनके नंबर कम हो रहे हैं अब कम हो रहे हैं तो समस्या है कि अगर कम हो जाएंगे बहुत ज्यादा तो फूड़ चेन प्रडम हो जाएगी जो फूड़ चैन बना हुआ है उसके दिक्कत हो जाएगी और इसले नेचर तो यह सब तो तीन पॉइंट इससे हम जान सकते हैं कि नए स्पीसिस कैसे निकल सकते हैं क्या है तो आइसा नहीं है बिकाज बोथ मेरे और प्रेजेंट इन से मुझें तो जो जो सेल पॉइंशन बात हो रही है क्योंकि जब मेल और फिमल पार्ट एक ही फ्लावर में रहेंगे तो क्या फरक पड़ता है कि तुम कहां रहर हो कहां नहीं तो कोई फ़रक नहीं पड़ता है उसको तो हर्ज जागा फटलाइशन हो जाएगा ठीक है नहीं सब्सक्राइब है नहीं नहीं रही है कंझे लूशन कर सकते हैं देखम लोगे मोर decor आरो इसके बाल को कुष्छण है और उसके बाद है आपका कमेंड़ा इसको देखे लो मेंडल इसमेंड है भूर ईसको डखेお願いします तल परेंट कि बात की टाहिए तक है और यह हम लागा रीधि नहीं रृब राहिः और यह हम shortened कि पॉशय पिते हैं इभ प्राइड यह बीने है पूस्ट खताव उट मैं वह वह स्वेह फोकस्ट नहीं करनो है आपको पूर सब्सक्राइबहुत आधा तरेट्स त्रेट्स सब्सक्राइब ग्रीच हो है तो नीजे नैसे बात करें दिता नेक्स चेप्टर कि नश्बात करें लाइट रिफ्लेक्शिन डिफ्लेक्शन जो तो इसमें सिंपल तो तो सीन है प्रिंट्रब्स फोकॉश बीरे क्या है तो प्रिंस्पवर अक्सिट पर वह पॉइंट जहां यहां पर कोई भी लाइन अगर कोई भी लाइट अगर आई तो कहां से जाएगी वह सारी की सारी लाइट कहीं एक पॉइंट से से जाएगी उस वह फ्मॉंइंट का होगा तो फेटा आपका फोकॉस हो ठीक है तो ऐसे हम इसको डीफाइन कर सकते हैं आपका प्रिंसिपल फोकस का प्रिंसिपल फोकस का कोंसेप्ट को चलो नेक्स्स पर आपके लिए यहां पर कि अरुल तो आझ उकल तो है तो आइए उकल तो फोल्म रख दो सीधा आज थे टन सेंटिमिटर नहीं बड़ा और सीधा इमेज बनाएगा और समय से छोटा बनाएगा तो कोई सीन है नहीं तो होता कि इस वाइस गाड़ियों में रेयर विमेर में दिख जाती है इस वज़ेसे गाड़ियों में रेयर में करते हैं ठीक है यहां पर दिख लो यहां पर दिख लो यहां पर फॉर्मला नोट है आप इसको लगाओ और आपका आणसर आ जाए ठीक है और साथ में साइन केलिशन थ्यार रखिएगा क्योंकि साइन केलिशन बहुत ज्यादा इंपोर्टन टेस्टिश के लिए इस दर्टन बटा की लाइट रेर से डेंसर में नमतर बेंड होती है तो यह रेर है और वाटर डेंसर है तो जरूर होगी यस तो इसका अंसर होगा इवाटा यस नेक्स्ट है लाइट की स्पीड ग्लास में कितनी होती है तो देखो कुशन दिया है कि लाइट की स्पीड रेफ्रेक्टिव इंडेक्स तो भी सी लाइट की स्पीड और नीचे डिड़ दुना तीन आगे आप का अंसर फट से ठीक है नेक्स्ट बटा यहां पर आपको नेक्स्ट की की आप उस चैट को देख लो जिसमें बहुत अदर फको कशन करना है बस किस पर करना है एर जानो उसके वाटर 1.33 होती है उसके जानो आप पूढ़िवढ ना नलो भी टाट ग्लास थीक एंग फिटा ऑन प्वाट वाटच में जान लो ग्लास की होतीय है 1.5 ग्लास की होतीया 1.8 है अमांग दा मेडिया गवर डामंड है दा हाइस्ट ऑप्टिकल दंसीड तो इसलिए इसका मैसमा गवर मेडिया और सबसे लिश्ट है आपका एयर का इसके ज़्यान सबसे कम है केरोसीन टर्पेंटाइन है और वाटर है तो वाटर में इंडेक्स कम है और अभी कौर करो रिफ्रेक्टिव इंडेक्स का जो ला है वह विलाउसेटी से इन्वर्स लिप्रोपर्शनल अगर विलाउसेटी बढ़े गी तो इसका मतलब कि सबसे पास्ट लाइट होगी वाटर में ठीक है तो इस पीड़ घट जाएगी ठीक है थीचिड नेक्स्ट नेक्स्ट तो डामनेट 2.42 इसका मतलब यह कि इसका र का लावार फोकल लेंट की बाकी नमेरिकल इसके उपर ध्यांस देख सकते हो इस चीज्य तो सबसे तूरंट में निमेरिकल के लिए आखरी में समय दो थीक्ष तो खुले पुरा करने के बार दो तो भी फिर ये टाइम खीचेगा और आपका टाइम हो जाएगा नुकसान तो उस पर बहुत आपको निप्टिया सकते हो जैसे आपको पाउर बोला है तो पाउर होता है वन अपन फोकल यहां से निप्टिया लो बात सेंपल ठीक है तो वहां पर रखा जाएगा ऑप्शन भी एड टो आजाएगा सेंज मिल जाएगा ठीक है इस फोकल लेंगा इस फोकल लेंट पाई बोथ कंकिव लेंस है इस पर सब्सक्राइब हो रहा है ठीक है यह तो प्लेन हो यह तो कंवेक्स हो दुनों केस में तुम कहीं भी खड़े रहो उसका इमेज हमेशा कैसा बनेगा हमेशा सीधा ही बनेगा ठीक है यह बात को बदेखे ने स्थे अप्ष्ण फोकल लेंट इसका फोकल लेंट फाइब ने चलो नेक्स तब आप क्या इस पर ध्याने जीगा तो गवड हो जाएगा नेक्स ए नियंद टैप इस फिर्मिर सिच्वेशन कौन कौन से मेरे उता है करते हैं उसके बाद है आपका कि अगर एक लेंस का आधा भाग उसको करके ब्लैक पेपर से तो क्या वह इमेज क्योंकि इसका कोई फरकुस के ओपर नहीं पढ़ने वाला ठीक है बगाएदे आप फेव ना कि आप उसको दिखा सकते हैं दिखा देंगे मुझ बंद जाएगा नमपर दे देगा आपको इंदम जाकास वाला कोई टेंचन नहीं है अगर जाए चली तो नुमेरिकल यह इसमें ज्यादा ज्यादा भर भर के ठीक है बाकी उस पर कोई टेंचन नहीं है इसका मदलब यह कि जो उसका उब्जेक्ट वेटा उसका सेम साइज का ठीक है ज्यादा बड़ा नहीं न चोटा है आपके सामने यह हो जाता है समाप्त अब हम लोग बात करेंगे आई एंड देख लो वाट इसमें देख लो वाट इंड पावर ऑफ एक्कुमोडेशन ओड़ा इसका इसका सीन है कि जो भी आखों के लेंस उसको जो एडजस्ट करता है फोकल जैसे कभी आप दूर देख लो इतना जली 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 जो अपना आई लेंस अज़स्ट कर रहा है फोकल लेंद को इसी पावर कहते हैं एक्कुमोडेशन ओप दा आई ठीक है पावर ऑफ एक्कुमोडेशन मादो बीटा कोई है एप पर्समित मैयोपिक आई कैन्नाट सी ऑब्जेक्ट विन 1.2 मीटेटेशन लगाएंगे तो है यह फाइपर मेट्रोपिया को लगाएंगे आप कन लागाएंगे ठीक है और यह प्रेस बाइपियोग तो दून लगा देंगे कोई टेंचन नहीं बढ़ापे वाले लोग है नेक्स्त है वाट इस फार पॉइंट नियर पॉइंट आप्चीश सेंटीमे इसके लिए लेंस लगेगा हो कौन सा होगा तो कंकेव लेंस के हम लोग को उसमें प्रयोग करना है आपका इमेज बनता है तो यहां पे चारों में से इमेज का फॉर्मेशन होता है और इसके लिए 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 उसके उपर टेंचन नहीं लेना है यानि कि जो भी फोकल में चेंडिंग होती है वो किसके वह से होती है तो वह होता सिलिरी मसल्स उस पूरे लेंस को करता है तब उसका फोकल क्या होता है अब यहां पर देख लो यहां पर निमेरिकल है इस देख लो यहां पर डिस्टेंस वीजन और नियर विजन की बाते कर रहा है ठीक है नेक्स्ट पर आपका इस वज़े से नॉर्मल जुनकी आखे सही होती है उनको 25 से नजदीक में नहीं दिखता है ठीक है और अगर अगर उनको दिख रहा है इसका मतलब उनके आखों में धेर-देर डिफेक्ट का स्वात हो गई है ध्यान देना खाना पर शुरू करो तुम लोग कूपोशन का सिकार होते जा रहे हो ठीक है ठीक है खाओ पीओ तो आते जाते रहेंगे लेकिन आइसा नहीं कि छोड़ देना ठीक है एक्जाम को बढ़िया करके न इसको समझाने के लिए आप लेयर ओफ एर सरांडिंग अर्थ जिनकी बढ़िया बढ़ाएंगे तो उसके साइज में तो कोई फ़क्त आएगा नहीं ठीक है आएगा कहां संतर तो उसके दूरी में अंतर जाएगा कि वह कितना दूर है और कितना नजदीक है ठीक है इस पर ह कर सकते हैं और इसको समझाने के लिए आप लेयर ओफ एर सरांडिंग अर्थ जिनकी मेडियम किसी डेंसर होते हैं किसी मोशन करते रहे हैं इसलिए हमको जो इसा देख सकते हो नेक्स तो करते हैं तो कंपरिय कि जो साइज होती है वह काफी चोटी होती है इस वज़य से और प्लस वह काफी नजदीक होते हैं इस वज़य से वह जो इतने ही कहा हमें नहीं दिखते हैं अम few कर जाता है और इस वज़य से नहीं बहुत कम बाकी सब बहुत जादा कर जाते हैं तो उसलिए वह हमें नहीं नहीं दिखते हैं वहाँ पर इटमोस्फेर ही नहीं है कि डार्क की बलू क्यों दिखेगा तीज़ तर यहां पर हम लोग का कलर्फुल वाल वाल भी हो जाता है अब नेक्स अब इसके अंदर बहुत साइड डिवास लगे हों इसमें इसमें करेंट इसलिए फ्लो कर रहा है उसका हम बोलते हैं अब इसको कहते हैं और अगर आप से बूलें कि एक कुलम चार्ज में कितने एलेक्ट्रों होते हैं तो आप वहाँ पे क्यू इक कुलम चार्ज में होते हैं नेवर डिवास डेट हैं तो वह है बैटरी बैटरी को वज़े सही हम क्रोस प्रॉट्ट्रेश रफ्रेंस मेंटेन कर पाते हैं अगर नहीं होती तो नहीं कर पाते हैं तो इसका मतलब है कि जो एक वोल्ट इफ वन जूल और वर्क इस दन तू करिया चार्ज फॉन नहीं कि एक जूल वर्क लगता है एक कुलम चार्ज को एक पॉइंट दूसरे पॉइंट तक ले जाने में तो इसको बोलते हैं हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस बेटिविं टू पॉइंट इज वन बोल्ट ऐसा बोल सकते हैं नेक्स्ट है हाँ मच एनजी इवन टू वन पॉलम चार्ज पासिंग थूरा सिक्स बोल्ट बैटरी तो कितना उटा है तो फॉर्मला हुता है वर्क इज उकल टू चार्ज इन्टू पॉटेंशियल जहां पर चार्ज है वन कूलम और पॉटेंशियल आपका 6 बोल्ट तो मल सब्सक्राइब करता है तो यह सारे पॉनेट पर कर दोगे अगर डिराइब करोगे तो आपको रिजिस्टिविटी का यहीं से भी निकल जाएगा तो दो-दो काम होगा एक समय नेक्स्ट है नेक्स्ट है डज करेंट फ्लो इजली तो थिक वायर और थिन वायर ऑफ से मैटर करेंट हेन ना वो थिक वायर से ओर तीन वायर से ओ मोर इजली फ्लो करेंगर phase lacνοản से भी थिक वायर से थिंवायक कि एख्यों कि कि क्यों फिटकवाय के थिक वायर का तो थेक करेंट करेंट Táps अधिक जाध उड़ district क्या है को थेक्स यह पिदिन फ्रम्ला है जब हम अधा तो रहत पर्दक फ़र्क पड़ता नहीं पर करेंट भी टोसी डिस्पेक्ट में अधा हो। कोई चाहिए नहीं कर सकते हैं लेकिन दूसरे में प्रयोग करेंगे और उतना ज्यादा ही नहीं सहपाएंगे और पिखल जाएंगे ठीक है इसके बहुत ही कम होती है एक फिगर आप देख लो यहां पर करके दिखाया कैसे आप अपर पूच रहा है यहां से मिक्स कर सकते हो नहीं मिला सकते हो ठीक है नेक्स्ट विटा हमारे सामने सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब यहां सब्सक्राइब तो आपको एक फिगर रिश्टेंस मिल जाएगा ठीक है इस तरह कोशन पूचे का बटाइब त्यार राना इसके लिए नेक्स्ट आपके सामने वाइड दस दब कॉर्ड ऑफ एक्ट्रिक नौट इसकि यहां रॉक्त कोड कीव निज CLO करता है यसा यह नहीं करता है वो इसके अंदर लगा जाता है वह लोग कर जाता है ठीक है नेक्स विटा आपके सामने है एक यह कुशन पर इंपोर्टेंट है देख लेना उसको कि आपको लगार तो आप इसका प्रेविए कर सकते हो और एक इस इक प्रेविए लेक्टिक पाउर करता है कि किस किस रेट से आपके सामने कुश कुशन आ जाएंगे कि पीस वाइर जिसको पांच इकवल पार्ट में कटके बताओ कि उनका कितना होगा तो इसका है विटा आपका फोर्टोल ऑप्शन है पचीस ओम है पचीस ओम वैलू होगी इनकी ठीक है इनका इक्विलेंट रशियो का बटा पचीस ओ सब्सक्राइब तो वह है कि यह सब्सक्राइब आप इसको टिकर होगे नेक्स्ट है इनक्रिक बल्ब आप इसमें फॉर्म लागा तो सिंपल ठीक है आप इसको देख लो नेक्स्ट है सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि क्या होता है हाई होता है एक और चीज आप ग्राफ ऐसे बनता है बिल्कुल इस टाइप का इदम स्ट्रेट वाला बना दोगे आपको फ्रीफोर्ट का फ्रीमें नमबर मिल जाएगा जब पूछेगा भी ना कि हर्दल ग्राप बनाऊ तो आप इस पर ध्यान देंगे यह कोशन पूछे आता है ठीक है ध्यान दीजे वाइस टंगस्टन के मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है सब्सक्राइब करते हैं जो अलावब होते हैं इस वज़े यह करता है बाकी सब्सक्राइब करते हैं क्यों तुक्यों क्यों कि वह सारे के सारे अगर एक उनमें से सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो जैसे बढ़ाओंगे रिस्टेंस क्या हो जाएगा पढ़ता जाएगा इस वरी करता है तो कई सारे सब्सक्राइब करते हैं तो ऐसे करके विटा यह हमारा जो भी हो जाता है अब बात करेंगे अब बात करेंगे के पास लेक्या होगे ना तो क्या होगा ना कि उसके अंदर देफ्लेक्शन सुरू हो जाएगा हमको यहां पर देखने को मिलता है अगर आपको बोले इस तरह के मेंट बना देना जहां पर नौट से निखलता है और नहीं कर सकती है अगर दूनों इंटरसेट करेंगी तो एक पॉइंट के दो जाएंगे अदो डाशन कभी पॉसिबल नहीं है इस वाई से दूनों आपके इंटरसेक्ट नहीं करते हैं ठीक है नेक्स देख्टा आपके सामने एक लूप है लेट इट टेकरेंट पास थ्रूप लूप क्लोग तो अभी क्या मैं आपको आपको दिखा नहीं सकता है क्योंकि आप सिंपल इसको इस पर कोई दिखर है ठीक है हम लोग आगे चार्जा करते हैं सारे के सारे लाइन एक डिर्शन में हैं और बिल्कुल इक्वल पैरलल है इस वाज़सी नियुक्तर इस कितना तो वह है आपका जैसे जैसे हम स्वानौर्ट के नजदिक होते जाएंगे वैसे वैसे हम उसकी जो स्टेंथ होती है वो घटती जाती है ठीक है यह कारण है इसका अमलब की स्वानौर्ट के प्रेव होने नेक्स्ट है विच दो प्रॉपर्टी अप्रोट्रों केंच स्टेंज में इडि मोव स्टीज जो जो ऑप्षिंट तो जो ऑप्षण 3 और 4 है वो दुनों क्रेक्ट है यानि की बाइटा जो प्रोट्रों में तीन और मास वस्पील होगी कॉंसेंट ठीक है सिंपल नेक्स लोब बात करें कि एक पॉसिटिव चाहर पार्टिकल प्रोजिक्ट टुवर्ड वेस्ट टुवर्ट नॉर्ट बाइब नॉट्ट फिल्ट तो दियाशन आप मैंटिक फिल्ट इस निए मैंटिक फिल्ट के तरफ विज लगा तो प्विट्या फ्लेविं फ्लेमिंग लेट एंड रूर्ट तो यह फिर आप वह लगा सकते प्विट्या एक और सीन आप यहां पर मैक्स विल्ट का लिफ्ट अंड driving नगाओं गहे जिसमें वर्क फिल्ट और करेंट तेनों के पॉइंट की बात की गई है तो आपको यह आंसर बिल्कुल मिल जाएगा ठीक है तो इस्टे जो था फॉर फिंगर सेंटर फिंगर फिट्व लेफ्ट हैंड देगर मैंचुली पर परंडिकुलर और फॉर फिंगर क्या रेप्रेजिन करेंगा वह करेगा और थम क्या करेगा किस एसना फोर्स लगने वाला है कोई इश्म नहीं है वैसे पे उरकिस पे करता है तो किntर अुटर मेरे सपिर्टरों के इश्ण नहीं है वाट इस बहुत करेंगे तो chem in the प्रोडुस्ट है तो ये तरीक है डिसक्रrh Zum सर्स ब्राइट करें इंपोरेंट है डाई सेल है बैटरी है नेक्सट नेक्सित नेम टूष्टी मेंजर कम रिइसुट इन अफ्लाइंस तो पहला एलेक्ट्रिफ्यूज जिससे की मलब शॉट्स नहीं होगा और ओवर्लोडिंग और दूसरा अर्थिंग कि एक्स्टा करेंट आ गया तो और चला जाएगा और हमें एक्स्टा शॉक नहीं लगाएगा तो इसलिए है कि एक ही सॉकिट में बहुत सरे अप्लाइस नही करो और यह मलब की आवकात देखे लगाओ कि एक बोर्ट की चंता कितनी है ठीक है और अलब और और भी अलब बोर्ट खरी लो यार कहें को एकी बोर्ड में मक्चूसी की होगा हो ठीक है चलो नेक्स्ट है विच तो फॉल्मिंग करेंग तो कॉन सा डिसक्राप कर रहा है तो वह है फॉर्थ ओप्शन दा फिल कंसिस्ट अब कॉंसेंट्रिक सर्कल यानि कि कोई भी अगर इस्ट्रिक करेंग केंड़क्टर है लॉंग तो उसमें उसकी चार्ट तो मैंडिफिट बनेंगा कॉसे बनेंगा यानिकी एक ही सेंटर से कई साथ बनते है ना वैसे बनेंगी अगेल्केशन इस बोटवाइटर के पास लिपरिंग होता है और दिसी बत कमप्टर होता है यह जैनलिए टीप्रिंटर के पास स्लुपरिंग होता है और कमप्रिंगोता है यह भी से लबस में नहीं है को इश्य कहें है नेक्सित टाइम धे निष्ट करने कनृ कितर हता गया दीए प्रिए yhteeton कि अधिने को सॉट सॉट शीट जाता हैłościbbles तर दे Hum लाइव वायर ओर लुट्रल रखे गाल से नेक्स्ट है आपका हो आपको एक सबस्क्ताइब करते हैं सब्सक्राइब इसकी प्रोपर्टी जैसी पर लोटे में नेकलता है है और मिल जाता है और ऐसा स्वापनार्ट के संग भी होता है ठीक है नेक्स्ट है आप देख सकते हो कि आप मोटर में नहीं बैटा मोटर आपके कोई इशू नहीं है नेम सम डिवाइस इन विच एलेक्ट्रिक मोटर यूज छोड़ दो इसको छोड़ दो छोड़ दो कोई इशू नहीं है और कोशन है वाइड टीक सब्सक्राइब करते हैं तो और तक करते हैं जब सीम जाता है कि कि बहुत ज्यादा की ऐसा हो जाता है कि बहुत ज़्यादा है अगर बॉडी में आ जाएगा तो इस वज़े से हम ग्राउंडिंग करते हैं और तो किसी को भी शॉक ना लगए ठीक है और ऐसे को बटा इलेक्ट्रिक बजाता है समा ठीक है अब बात करें नेक्स्ट की है कि आपनों बात करने वाले हैं अब है कि आप जो सबस्तांस बैर्ड रिवल्यवल और जो पूच आते नहीं है और जो पोचते हैं साज़साइब जैसे प्लास्टिक हो गया और बार्ड़ बार्रोड में जैसे कि क्ली अच्छ लिए आपिए ब्लाइब चिलका वाले प्लांट है पेड़ पौदे फूल पतिया इसमें कम से कम तीन दीन जामपल आपको मेंचन करने हैं तो तीन दीन जामपल आप मेंचन करनेंगे ठीक है तो पहला है कि अगर हम उसको अच्छे से नहीं मंदब की डिस्पोस करेंगे तो वह एक प्रदूर्शन के करना बन सकता है और उसका यूज कंपोस्टिंग के तौर पर हम करते हैं जिससे स्वाइल की फटलिटी क्या होती है बढ़ती है ठीक है अजिक प्रदेशन करता है लगाई पर स्वाइट लेवल उसका को काफी घरनाख तो इंफेक्ट कर सकते हैं ठीक है लेटा ट्रॉफिक लेवल्स कि यह एंग अब इसमें से काइब हो गया है वो सारे सारे कि यह विए ने गरास को खा गया और लॉयन को बैक्टिरिया फंगी मार गया तो इसले कोई बचा नहीं नहीं तो यह सीन है तो अब देखो जिसे यह ट्रॉफिक लेवल में पिटा ना कि अलगल एलगल एक लेवल दो लेवल तीन लेवल बना हुगा अब उन लेवल को बोलता है तर्जा दिया गया है तो उनको वापस से इकोसिस्टम बैंस करने के लिए यह तो मिल जाते हैं तो फिर से वापस से यह चलता रहता है वाट इस और आफेट इन इकोसिस्टम इन्हीं ऊजन के तो अब तो जब जूड़ता है तो बन जाता है और यह हमारे अर्थ को बहुत से अर्थ की साथ तो हमें भी बचाता है यह नहीं है जाता है तो जाता है तो जाता है तो एक लिफड़न सारे चीज़ों को अपनाती है अपनाती है एक गुरीन डबा रखती है तो ब्लू डबा रखती है गीला कचड़ा इसमें डालो वैसे वी समय लड़का है जो अक्सर टीवी परचा करता रहता है कि हम जाके तो मेरा विसमें बेकार जाएगा तो सम्झा चाहता है लेकिन वह समझाने कोशित पूरी तरह करता है ठीक है चलिए आपके सामने वीज़े थे फॉलवेंग ग्रूप क केक लाइन जूस और केक उड़ ग्रास इसके अंदर बस फड़ लाई जा रहा है और कि यह कंपोस्ट हो जाएंगे सीधा कोई देशन नहीं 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 तो बहुत दिख कर जाएगे टीवट है यह नहीं है तो आप्शन सही है तो सारे सारे हमें लेके चलना चाहिए और घर से बाहर निगना से पहले स्विच आफ करना चाहिए लाइट फैंस ताकि इनर्जी वेस्ट ना हो और वाकिंट अपने पहले जाना चाहिए बजाए मुझा चलो कुछ सीखोगे चलो नेक्स टेबटा वाट विल हैपन इफ वी कि सब्सक्राइब कोई बचे गए निदर थीक है तो समसी नेक्स्ट है वाट इंपेक्ट और ट्रॉफिक लेवल्स यानि हम क्या करें कि अलाला ट्रॉफिक उस पर एक एक को खटाते चलें तो क्या होगा तो किसी को भी हटा होगे ने बटा जैसे मांनों प्लांट टियर लॉए ने तो खाये नहीं इस लॉए नहीं मर जाएगा ठीक है और प्लांट बढ़ते जाएगा उसके बाद माचे नो नटा दिये तो प्लांट प्लांट को डियर खाते जाएंगे और खतम हो जाएगा तो यह सब आपस में बैलेंस है इसलिए इको सिस्टम बैलेंस होना च हमारे सर्भाण के बनने से सब्छलिटेंस हो से जितने भी करें चर्ण принई बना देता है और ऴहां पर जो लाइट हो olanे में आफिशन अगी बननामоля जाते हैं अ़ ada गव्हां को होती में लिचन हो चरण होएगगी जाते खिक है और जर्फों जब मर जानेंगे तो ने ऑदों इसमें हम्फुल केमिकल की जिमेंदारी है लॱह कोई लेता ही नहीं है छॉब बात करें हम लोग वेश्ट यानी कि क्या प्रवल्म होती है तो उससे क्या होता है कि थे खराब होता हमारे होता है फटलाजर है यह सब्सक्राइब्या को खतम करते जा रहा है और एक समय से नहीं तो क्या खाऊगे नहीं तो क्या खाऊगे चलो सुच के बताना नेक्स्ट इसके अंदर आप थोड़ा अपना अपना मोरा दे रहे हो और आपको समने क्या लिखे हैं जानते हो यह ऐसे टॉपिक्स हैं जो हमारे आसपास हो रही है तो आप अपने आसपास होने वाई चीजों को भी उसके इंदर मेशन करो बना तो कोई दिक्कत नहीं है चल जाता है कोई इशो नहीं है आपको नंबर मिलेगा क्योंकि आप कुछू चेप सकते हो इसमें अब आईसा मत चेप देना कि गाना चेप देना अब इमत कि नहीं तो सब्सक्राइब कर सकते हैं इसलिए इसलिए क्या रहता है उसके वार्मिंग में कोई ज्यादा प्रहुतरी उसके वाज़ा से नहीं होती है ठीक है चलो नेक्स्ट वाइस जामेश तो ऊजन लेयर कॉस्ट फर कंसर्ण तो बहुत सारी चीजों का प्रयोग कर रहे थे आपने अपने एस फ्रीज वाशिंग मशीन में वाशिंग में इस निकारते एसी में कार्स में इसके वज़ा से सीटान इन्वोडमेंट में ओधर कर रहे थे जिसके यूब बढ़ रहा था और हमारे घर्लोब बढ़ बढ़ गया जिसके वाज़से बहुत जगत आंदी तु करते हैं कि हम कोई भी इस तरह का फालतोरी सी यूजने नहीं करेंगे जिससे हमारे ओजनों क्या हो नक्सान हो ठीक है तो यह स्टेप सीरियस जो मलब की बिटा जितने भी गवर्मेंट है ले थे अपने कंट्री को अपने वर्ल को बचाने के लिए ठीक है वह अलग बात है कि लोग पगलाते जा रहे हैं सबको मुने मार्स पर जाना है जुपिटर पर जाना है तो सैटन पर जाना है समझ में यह तक क्या हो रहा है अर्थ पर उनिवर्श्ट करो खुली बची रहेगी तो बहुत जगा जाना ठीक है तो यह तर पिटा हम लोग का आखरी टॉपिक और आट जाता है यह चेप्टर समाथ और यह सारे के सारे बहुत इंपोर्टन इंसेडी कोश्चन में कुछ निमेरिकल जिसको हम ने खाली बस आपके सामने लोट किया है आप उन सारे निमरिकल्स को गौर करो ठीक है गौर करो देखो और कोई प्रॉल्म हो तो आप हमें कमेंट आपके पेपर के लिए और वो थोड़ा सोव ठीक है और राता बार वाटसेप और अपना आपकी दील सुसमने देखना है पढ़ाई थोड़ा सा मुझे थोड़ा नीन लो नीन आवश्क है सुबह उटके वीडियो देखो फास्ट प्रवर मोड में डेक्स की स्पीड से देख स तो ठीक है जटवड़ा आराम से गुड़नाइट रात की देड़ बजे कोई बज़ रहा है और देड़ बजे गुड़नाइट ठीक है चलते हैं